जय हिंद साथियों, स्वागत है आपको हमारे चैनल Pcs Darpan पे। यदि आप Bihar SSC बिहार कर्मचारी चयन आयोग का डेली वाइज पे प्रैक्टिस सेट लगाते हैं तो इस बुक का इंट्रोड्यूस कराने का जरूरत नहीं है दोस्तों। आज की जो सेट प्रैक्टिस होने वाली है हम लोग की केमे क्रम की है, तो आपको पता होना चाहिए यह है जो हम लोग की पच्चीसवीं क्रम की है, जो Model Practice Set नंबर पंद्रह होने वाली है। टोटल वन हंड्रेड एंड फिफ्टी क्वेश्चन पूछे जाएंगे इसमें। आपका स्कोर क्या रहता है ये कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं इस सेशन को। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि नेक्स्ट वाला वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचेगा। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं Model Practice Set नंबर पंद्रह को। देखिए Model Practice Set नंबर जो है पंद्रह, इसमें पहला सेक्शन जो आता है आपका समान अध्ययन का आता है। तो चलिए हम लोग समान अध्ययन को बनाते हैं और देखते हैं क्वेश्चन कैसा है। इसमें क्वेश्चन बोल रहा है कि खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी द्वारा किंग्सफोर्ड के जीवन पर हमला किया गया था, कहाँ पर किया गया था? मुजफ्फरपुर में, पटना में, चंपारण या धनबाद में? तो आप आंसर क्या बताओगे इसे? Correct answer option A, Muzaffarpur में। उन्नीस सौ आठ में हुआ था ये। खुदीराम बोस प्रफुल्ल चाकी के द्वारा किंग्सफोर्ड पे हमला किया गया था, है ना। और पुलिस से बचने के लिए जो है खुद को गोली मार लिए थे, जबकि खुदीराम बोस ने खुदीराम बोस को फांसी दिया गया था। अगला बताइएगा, ब्रिटिश पार्लियामेंट के सर्वप्रथम भारतीय सदस्य कौन बने थे? ब्रिटिश पार्लियामेंट के पहले भारतीय सदस्य कौन थे? तो आंसर बनेगा दादा भाई नौरोजी थे। करेक्ट आंसर ऑप्शन सी होगा, दादा भाई नौरोजी। सती प्रथा को अवैध घोषित किया गया था। सती प्रथा को अवैध घोषित किया था, कौन किया था? अठारह सौ उनतीस में किया गया था। कौन किए थे? तो आंसर बनोगे आप Lord William Bentinck. Correct answer option C होगा, लॉर्ड विलियम बेंटिंक किए थे। अगला बताइए, हिंद स्वराज के लेखक कौन है? हिंद स्वराज के लेखक कौन है? Mahatma Gandhi. Correct answer B, Mahatma Gandhi. कब किए थे? तो उन्नीस सौ नौ में। उन्नीस सौ नौ में यह पुस्तक को लिखे लिखे थे। मोहनदास करमचंद गांधी जी को हम लोग गांधी जी के नाम से जानते हैं। इंडियन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस के लेखक जो है आ, कौन है? वी डी सावरकर जी हैं। और architect home for the irons, यह जो है गीता रहस्य, गीता रहस्य, ये सब पुस्तकें के लेखक कौन है? बीजी तिलक है, है ना। बाल गंगाधर तिलक इनका पूरा नाम है। राष्ट्रीय झंडा राष्ट्रीय झंडा उत्तोलन कराने वाले सर्वप्रथम भारतीय कौन थे? राष्ट्रीय झंडा उत्तोलन कराने वाले सर्वप्रथम भारतीय कौन थे? तो आंसर बोलोगे आप मैडम बीकाजी कामा थी। कब? उन्नीस सौ सात में। उन्नीस सौ सात में स्टुअर्ट में की थी, आ, सबसे पहले इन्होंने करा था।
अगला प्रश्न देखिएगा, मोपला आंदोलन, मोपला आंदोलन हुआ था, आपको पता है मोपला आंदोलन कब हुआ था? तो 1921 में हुआ था। कहाँ पे हुआ था? तो केरल में हुआ था। आंसर ए बनेगा, मोपला आंदोलन। और यह जो थे मोपला आंदोलन में अली मुसलियार के नेतृत्व में मोपला आंदोलन हुआ था। अगला बताइएगा, भारतीय राष्ट्रीय सेना जो आईएनए के नायकों के विरुद्ध जो है मुकदमे की सुनवाई हुई थी, कहाँ पे हुआ था यह मुकदमे की सुनवाई? तो आप आंसर बोलोगे दिल्ली में। करेक्ट आंसर बी बोलोगे, दिल्ली में हुआ था। लखनऊ समझौते में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले कौन थे? महत्वपूर्ण भूमिका कौन निभाए थे? तो आंसर बोलोगे आप बाल गंगाधर और तिलक। राइट आंसर डी बनेगा। 1916 में लखनऊ अधिवेशन होता है। अगला प्रश्न बताइएगा कि अंग्रेजों से लड़ते हुए रानी लक्ष्मीबाई की मृत्यु हो गई थी, कहाँ पर हुआ था? तो आंसर बोलोगे आप ग्वालियर की लड़ाई में हो गया था। राइट आंसर बी होगा, ग्वालियर की लड़ाई में हो गया था। अठारह सौ सत्तावन में शुरू झांसी में जो है सैनिकों ने विद्रोह कर दिया था, जिसके नेतृत्व झांसी रानी की, अ, झा, जो है झांसी की रानी लक्ष्मीबाई ने किया था इसका विरोध और नेतृत्व। और 4 अप्रैल अठारह सौ अंठावन को सर ह्यू रोज के जो है झांसी पर ये करता है, अधिकार कर लेता है, परंतु रानी वहां से बच के निकल भागती हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, कह रहा निम्नलिखित में से किस त्योहार को मणिपुर नौ वर्ष के रूप में जाना जाता है? तो वह कौन सा त्योहार है? तो आप बोलोगे चौरोबा। राइट आंसर क्या बनेगा? चौरोबा, राइट आंसर सी होगा। निम्नलिखित में हमें मिलान करना है, तो आइए हम लोग मिलान करते हैं कौन किससे रिलेटेड है। प्लासी का युद्ध किससे है रिलेटेड, तो ये हमें दिखाना है, यहाँ पे दे रखा है, ठीक है ना। चलिए, प्लासी का युद्ध किससे था? तो प्लासी का युद्ध बोलोगे यह सिराजुद्दौला थे प्लासी के युद्ध में, और क्लाइव थे। प्लासी के युद्ध में कौन कौन थे? तो बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला थे और क्लाइव के बीच में हुआ था। कब हुआ था? तो सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में हुआ था। उसके बाद जो था कि हल्दी घाटी का युद्ध आपको पता होना चाहिए किनके किनके बीच में हुआ था, अकबर और राणा प्रताप के बीच में हुआ था, महाराणा प्रताप के बीच में। और ये कब हुआ था? तो पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में हुआ था, पंद्रह सौ छिहत्तर में। और ये हुआ था सत्रह सौ, सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में हुआ था, है ना। अब आते हैं तालीकोटा का युद्ध। तालीकोटा का युद्ध जो होता है यह कब होता है? तालीकोटा का युद्ध जो है यह बर्नीहाट में जो बीजापुर, अहमदाबाद तथा गोलकुंडा में संयुक्त सैन्य विजयनगर के करारी ने शिकस्त दिया था। और 1526 में जो है आपको पता ही है क्या होता है, 1526 में पानीपत का युद्ध होता है 1526 में। और यह होता है किसके किसके बीच में? बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में होता है पानीपत का। तालीकोटा का युद्ध किसके? विजयनगर साम्राज्य का पतन हो जाता है। तो आंसर आप देख लोगे किससे, एक ए जो है यह किससे रिलेटेड है, ए जो है दो से है, बी जो है किससे रिलेटेड है? बी जो है तीन से। सी जो है किससे है? तालीकोटा का युद्ध होता है विजयनगर साम्राज्य, और ये चार जो है एक से। तो ऐसा ऑप्शन कौन सा है? तो आप देखोगे इसमें, बताइएगा इसमें, तो आप बोलोगे correct answer option C. Next बताइएगा, इनकलाब जिंदाबाद का नारा सबसे पहले दिया था, कौन दिए थे सबसे पहले? तो आप बोलोगे भगत सिंह के द्वारा दिया गया था इनकलाब का नारा। कब दिया गया था? उन्नीस सौ उनतीस में, है ना। अगला प्रश्न देखिएगा, दिल्ली चलो का महत्वपूर्ण आह्वान किया गया था, किनके द्वारा किया गया था दिल्ली चलो का? तो सुभाष चंद्र बोस जी के द्वारा। करेक्ट आंसर सी बनेगा। 1975 ईस्वी में राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा के समय भारत के राष्ट्रपति निम्नलिखित में कौन थे? कौन थे राष्ट्रपति? तो फखरुद्दीन अली अहमद थे। आंसर ये बनेगा फखरुद्दीन अली अहमद। अगला प्रश्न देखेंगे, निम्नलिखित में से किस राज्य में जो है तैलीय Tilaiya ultra mega power project स्थित है? किस राज्य में है Tilaiya ultra mega power project? तो Tilaiya ultra mega power project जो है यह झारखंड में है। आंसर ए बनेगा झारखंड। अगला देखेंगे, कह रहा है क्या भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने सर्वप्रथम पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव ग्रहण किया? कहाँ पे ग्रहण किया था? तो आप बोलोगे लाहौर अधिवेशन में। राइट आंसर सी बनेगा। लाहौर अधिवेशन कब? उन्नीस सौ उनतीस में किया था पूर्ण स्वराज का। अगला देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा पारंपरिक रूप से अंडमान और निकोबार समूह में रहने वाला जो है आदिवासी समूह नहीं है? तो कौन नहीं है? आंसर बोलोगे आप मुंडा नहीं है। करेक्ट आंसर सी होगा मुंडा। बताइए, भूदान आंदोलन किसने शुरू किया था? भूदान आंदोलन कौन शुरू किए थे? तो आंसर क्या बोलेंगे? आंसर बोलोगे Vinoba Bhave. Correct answer C होगा विनोबा भावे। अगला प्रश्न देखिएगा, इसमें भूमि को दान करना था। कह रहा है क्या कि हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना कब हुआ था? कब हुआ था? तो आप बोलोगे 1924 में। राइट आंसर बी होगा, हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना 1924 में होता है। अगला प्रश्न देखेंगे तो दिल्ली के पहले, दिल्ली के पहले जो है भारत की राजधानी कहाँ पे थी? सभी को पता है कहाँ थी, कोलकाता। करेक्ट आंसर सी बनेगा कोलकाता। और 1911 में हस्तांतरित कर दिया गया, मतलब बदल दिया गया। बताइए उन्नीस सौ बावन का वर्ष जो है भारतीय इतिहास में क्यों महत्वपूर्ण है? उन्नीस सौ बावन क्यों महत्वपूर्ण है? तो आंसर बोलोगे आप, यह लोकसभा के लिए प्रथम आम निर्वाचन हुआ था, इसके लिए उन्नीस सौ बावन। करेक्ट आंसर हमारा डी राइट आंसर होगा। अगला देखिए, भारत में सिविल सेवाओं के लिए कौन नियुक्ति करता है? सिविल सेवा मतलब समझ रहे यूपीएससी की नियुक्ति कौन करते हैं? तो वो राष्ट्रपति। आंसर ए बनेगा, राष्ट्रपति करते हैं अनुच्छेद 320 के अनुसार। अब बताइए अगला, किस राज्य में जो है नेकरेक बायोस्फीयर रिजर्व है? नेकरेक बायोस्फीयर रिजर्व किस राज्य में है?
तो आंसर बोलोगे मेघालय में है। नेकरेक बायोस्फीयर रिजर्व किस राज्य में है? मेघालय में है। अगला बताइएगा, अब जो है भारतीय संविधान में कुल अनुसूचियों की संख्या कितनी है? कितनी है अनुसूचियों की संख्या? तो आप बोलोगे टोटल बारह है। कितनी है? बारह है। राइट आंसर ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट बताइएगा कि एक केंद्र प्रायोजित योजना के रूप में भारत सरकार द्वारा प्रोजेक्ट एलिफेंट किस वर्ष शुरू किया गया था? प्रोजेक्ट एलिफेंट कब शुरू किया गया था? तो आप बोलोगे उन्नीस सौ बानवे में। आंसर डी बनेगा नाइनटीन नाइन्टी टू को। देखिए अगला प्रश्न है कि अमृता देवी बिश्नोई राष्ट्रीय पुरस्कार किसके लिए दिया जाता है? किसके लिए दिया जाता है? तो आंसर बनेगा वन्य जीव संरक्षण के लिए दिया जाता है। आंसर क्या बनेगा? राइट आंसर सी, वन्य जीव संरक्षण के लिए। देखिए अगला प्रश्न है हम लोग का कि दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन यानी सार्क की स्थापना कब होती है? तो आप बोलोगे उन्नीस सौ पचासी में होती है ना। और बताओ सार्क की जो हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो मुख्यालय इसका बताओगे नेपाल के काठमांडू में है ना। इसमें टोटल देशों की संख्या कितनी है दोस्तों? तो इसमें टोटल देशों की संख्या आप सुन लो, भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका, नेपाल, मालदीव, अफगानिस्तान और भूटान है। सभी भारत के पड़ोसी देश हैं। अगला है शक्ति पृथक्करण एक महत्वपूर्ण लक्षण है, किसका है बताओ? तो आप बताइएगा संसदीय सरकार का है। राइट आंसर क्या बन जाएगा? ऑप्शन ए संसदीय सरकार का है। अगला बताइए निम्नलिखित में से कौन जो है आर्द्रभूमि केरल में स्थित है? ऑप्शन आपके सामने में है, बताइए ये केरल में कौन स्थित है? तो आप बोलोगे इसमें केरल में जो है सास्ताम कोटा, शास्तामकोट्टा जो है झील, यह कहाँ पे है? यह आर्द्रभूमि केरल में है। आपको पता है कि आर्द्रभूमि अब टोटल जो है रामसर साइट्स में कितने शामिल हो चुके हैं भारत के? तो अब जो लेटेस्ट हो चुके हैं 85 हो चुके हैं, ठीक है ना। कितने हो चुके हैं? पचासी। बताइए निम्नलिखित संविधान संशोधन में से कौन संसद में पक्ष परिवर्तन करने से जो है निर्देशित करता है? तो कैमा संशोधन करता है? तो आप बोलोगे आंसर सी, बावनवा संविधान संशोधन करता है। राइट आंसर सी बनेगा, बावनवा संविधान संशोधन। यह होता कब है? तो उन्नीस सौ पचासी में। बताइएगा Kundalina, Kundalina the mother of the university the universe पुस्तक किसने लिखी जिसने ललिता सहस्त्रनाम का अंग्रेजी अनुवाद शामिल है? जिसमें जो है ललित सहस्त्र नाम का जो है अंग्रेजी अनुवाद शामिल है, तो किसने लिखे थे? आंसर बन जाएगा सी, ऋषि सिंह घेरवाल। ऋषि सिंह घेरवाल, आंसर सी बन जाएगा ऋषि सिंह घेरवाल। अगला बताइए दमन और दीव को कौन अलग करती है? दमन और दीव को अलग कौन करती है? तो आंसर बोलोगे आप खंभात की खाड़ी करती है। राइट आंसर क्या बन जाएगा? ऑप्शन बी बन जाएगा, खंभात की खाड़ी यानी अरब सागर में जो स्थित है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद जो है इक्कीस किससे संबंधित है? अनुच्छेद इक्कीस बताइए किससे संबंधित है? तो आप बोलोगे जीवन का अधिकार से, है ना, जीवन के अधिकार से। राइट आंसर ऑप्शन डी बनेगा। प्राण एवं द्रव्य की स्वतंत्रता है उसमें। भारत की जलवायु है, भारत की जलवायु कैसी है? तो आप बोलोगे उष्णकटिबंधीय जलवायु है। आंसर ये बनेगा भारत की कैसी जलवायु है? उष्णकटिबंधीय। बताइएगा विंध्य पर्वत पर्वतों के किस वर्ग से संबंधित है? किस वर्ग से है? तो आंसर क्या बनेगा?
राइट आंसर ऑप्शन डी होगा, अवशिष्ट पर्वतों से। राइट आंसर ऑप्शन डी होगा, अवशिष्ट पर्वतों से। अगला प्रश्न देखिएगा, कह रहा है कृत्रिम झील गोविंद सागर किस राज्य में स्थित है? तो आप बोलोगे हिमाचल प्रदेश में। राइट आंसर बन जाएगा ऑप्शन डी। निम्नलिखित में कौन सा उत्तर भारत में खरीफ फसल है जबकि दक्षिण भारत में रबी फसल है? तो कौन सा फसल है? इसका नाम है तिल। आंसर सी बन जाएगा तिल। बताइएगा छोटा नागपुर है, छोटा नागपुर क्या है बताइए? तो छोटा नागपुर जो है यह समपराय भूमि है। आंसर सी बनेगा, समपराय भूमि है। भारत में निम्नलिखित झीलों में से किसका पानी सबसे अधिक खारा है? किसका सबसे ज्यादा खारा है? तो आप बोलोगे सांभर झील का। किस राज्य में है? राजस्थान में है। सागर में भारतीय सौरभौमत्व सौरभौमत्व डैश समुद्र मीलों तक है, कितने मील तक है? तो आंसर बोलिएगा बारह मील तक है। बारह मील कहने का मतलब कि इक्कीस दशमलव नौ किलोमीटर, लगभग बाईस किलोमीटर। निम्नलिखित नदियों में कौन बिहार में गंगा से मिलती है? बिहार में गंगा से कौन मिलती है? तो आइए देखते हैं। बिहार में मिलती है गंगा से घाघरा मिलती है, गंडक भी मिलती है, सोन नदी भी मिलती है और पुनपुन भी, ये सभी मिलती है। यानी आंसर क्या बन जाएगा? राइट आंसर ऑप्शन डी बन जाएगा। आपको पता है कि घाघरा कहाँ पे? तो छपरा में मिलती है और गंडक आपको पता है पटना में, और सोन दानापुर में, और पुनपुन कहाँ पे? फतुहा के निकट में गंगा में मिलती है। अगला देखिए, भारतीय उपमहाद्वीपीय भारतीय उपमहाद्वीप वास्तविक रूप से एक भूखंड का भाग है जो क्या कहलाता है? यह कहलाता है क्या? गोंडवाना भूमि। आंसर ये होगा गोंडवाना भूमि कहलाता है। उत्तर भारत की तराई क्षेत्र में सतही जल का जो है अ अति प्रचुरता होने का क्या कारण है? अति प्रचुरता होने का कारण है कि अधिक जो है अधिक बड़े क्षेत्रों में चौड़ी घाटियों के साथ जो है नदी का जल फैल जाता है। आंसर क्या बन जाएगा? ऑप्शन सी होगा। अगला प्रश्न देखेंगे। अगला है कि ला लीगा ला लीगा ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो ला लीगा ट्रॉफी जो है फुटबॉल से है। आंसर ये बनेगा फुटबॉल। अगला बताइएगा, रऊफ और हिकत डैश का नृत्य है, किस राज्य का है? तो रऊफ और हिकत जो है यह नृत्य है जम्मू कश्मीर का। आंसर बी बनेगा। ओडिशी आपको पता है ओडिशा का है, और राखाल या फिर राखत जो है यह मणिपुर का है, है ना। या फिर खुबरी खुखरी नाच यह सब कहाँ के हैं? खुखड़ी नाच या फिर यांकू ये सिक्किम का है, खुखड़ी नाचू। बताइएगा नेफा पुराना है, नेफा किस राज्य का पुराना नाम है? तो आप बोलोगे अरुणाचल प्रदेश का पुराना नाम है। आंसर डी बनेगा नेफा। बताइए ग्रीनविच के पूर्वी देशांतर पर निम्नलिखित में से किस में भारतीय मानक समय माना जाता है? बताइए किसमें माना जाता है? तो आंसर क्या बताइएगा? साढ़े बिरासी डिग्री। आंसर सी बनेगा साढ़े बिरासी डिग्री। उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद नैनी के पास से होकर गुजरती है। बताइए भारत के संविधान का कौन सा भाग है जो संघ मतलब केंद्र एवं राज्य के बीच संबंध को बताता है? तो कौन सा भाग है? आप बोलोगे भाग ग्यारह है। क्या है? भाग ग्यारह है। ऑप्शन सी बनेगा भाग ग्यारह। अब देखो भारतीय संविधान के भाग जो है आप देख रहे हैं आठ, यह किससे है? तो केंद्र शासित प्रदेश के संबंधी से, केंद्र शासित प्रदेश से है। और देखो भाग नौ जो है ये किससे है? तो पंचायत से संबंधित है। और भाग सात किससे है? तो पहली अनुसूची के भाग ख का जो है राज्यों से संबंध है। अगला बताएंगे है कि शिशु मृत्यु दर जो है I am R किस वर्ष विशेष रूप से पैदा हुए एक हजार जीवित के अनुसार बच्चों के अनुपात में उन शिशुओं की संख्या को इंगित करती है जिनकी मृत्यु डैश की आयु से पहले हुई है। कितने से पहले हुई है? एक साल से पहले। आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन सी है। पांडवानी किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? पांडवानी, तो आप आंसर बोलोगे छत्तीसगढ़ का, ऑप्शन बी बनेगा छत्तीसगढ़। अ, ये छ, ये इसलिए प्रसिद्ध है क्योंकि ये महाकाव्य जो है हम, हम लोग का महाभारत, इसमें पांडवों के द्वारा सुनाई गई कथा जो है तथा ये कथाएं जो है छत्तीसगढ़ के पराधन तथा दे, देवा जातियों का एक गायन परंपरा है, है ना। अब बताइएगा अगला कि सामान्य विज्ञान एवं गणित में हम लोग क्वेश्चन पहला आ गया है गणित, देखिए इसमें हम लोग सॉल्व करते हैं। कह रहा है ए और बी एक कार्य को बीस दिन में कर सकते हैं, ए अकेला तीस दिन में करता है तो बी उसी काम को कितने दिन में करेगा? तो बीस और ये तीस का एलसीएम ले लो, कितना हो जाएगा साठ। ये दोनों मिलके करते हैं, ए बी लिखेगा और इसे क्या लिखेंगे? ए लिखेंगे। ओके, अब देखो ये दोनों करते हैं तो कितने दिन में, इनका तीन एफिशिएंसी, इनका दो, और तीन दोनों मिलके करते हैं, इसमें से ए दो दिन में कर लेता है तो कितना, यानी साठ बट्टे एक, तीन में से दो घटा देंगे यानी कितने, तो साठ दिनों में पूरा कर लेगा बी। तो आंसर क्या बन जाएगा? ऑप्शन डी। अगला प्रश्न बताइएगा, एक कमरे की लंबाई जो है अट्ठारह मीटर और चौड़ाई बारह मीटर, यदि फर्श और छत के क्षेत्रफल का योग चारों दीवारों के क्षेत्रफल के योग के बराबर हो तो कमरे का आयतन क्या होगा, हमें बताना होगा। तो देखो आप मान लो कि कमरे की ऊंचाई हमारे पास एच मीटर है, तब अकॉर्डिंग टू प्रश्न आपको पता है क्या होता है कि दो गुने अट्ठारह और गुने बारह, यही ना होता है ऊंचाई इसकी क्षेत्रफल, ये किसके बराबर, तो क-, फर्श चारों दीवारों के क्षेत्रफल के बराबर है। तो चार दीवारों के क्षेत्रफल क्या होता है, two H into L into B, L plus B, यही है। चलो ये अठारह और बारह कितना हो गया, तीस हो जाएगा, तीस, तीस दूना साठ एच हो जाएगा। ओके, अब इधर करो सीधे इस पे साठ भेज दो यहाँ पे, ठीक है। बारह से काटो पाँच टाइम, अब तो कटेगी नहीं, यानी छत्तीस बटे पाँच हो जाएगी। छत्तीस बटे पाँच क्या आ गई, तो आपकी हाइट आ गई छत्तीस बटे पाँच। आप समझ रहे हो ना कैसे आई है, यहाँ पे पाँच है और ऊपर कितना है अठारह और दो, तो करेंगे तो छत्तीस बटे पाँच ही आएगी ना। तो हाइट तो हमारे पास निकल गई है। तो अब हम यहाँ से आयतन निकाल सकते हैं, एल बी एच होता है, एल बी एच रखो अठारह गुने बारह और गुने छत्तीस बटे पाँच आया है, है ना।
ये छत्तीस है, पैंतीस नहीं छत्तीस। अब काट के देखो कोई कटने वाला है क्या, नहीं, तो सभी को गुना कर दो, क्योंकि पाँच से तो ये डिविजिबल होने वाली नहीं है। सभी को आप गुना करके डिवाइड करोगे तो कितना आ जाएगा, पंद्रह सौ पचपन दशमलव दो मीटर क्यूब आएगा, पंद्रह सौ पचपन दशमलव, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन डी बन जाएगा आपका। आगे बताइएगा, मानव शरीर में जो है दीर्घतम अंतःस्रावी ग्रंथि कौन है, कौन है? तो आंसर क्या बोलोगे आप, करेक्ट आंसर बी, अवटु है, मतलब थायराइड ग्रंथि है ना, थायराइड ग्लैंड बोलते हैं इसे हम लोग इंग्लिश में। अगला प्रश्न बताइएगा, रेडियम प्राप्त होता है किससे, रेडियम प्राप्त होता है? तो आंसर बोलोगे आप पिंच ब्लेड से, राइट आंसर ऑप्शन सी बनेगा। रेडियम खोज कौन की थी, मैडम क्यूरी की थी, आपको पता है, इनको नोबेल प्राइज भी दिया गया था कब, तो उन्नीस सौ तीन में दिया गया था, दो बार ऐसे इनको मिल चुका है, इनके हस्बैंड को भी मिल चुका है। अगला बताइए, कौन से सबसे अधिक अस्थायी तत्व है, अस्थायी तत्व कौन है इसमें बताइए, तो आंसर क्या बोलिएगा आप, ऑक्सीजन है, आंसर ये बनेगा ऑक्सीजन। अगला प्रश्न देखेंगे, कह रहा है कि m plus one by m का वैल्यू दे रखा है, तो हमें m square plus one by m square का वैल्यू फाइंड करना है। तो आपको पता होना चाहिए कि ए प्लस बी का वैल्यू दे रखा है, कोई भी हो, चलो कोई भी हम नंबर मान लेते हैं, यहाँ पे पाँच ही दे रखा है, आपको निकालना है a square plus b square का वैल्यू। तो क्या होता है दोस्तों, आपको पता होना चाहिए कि a square plus b square के लिए हम लोग फॉर्मूला का यूज कर सकते हैं ना। क्या इसे आप कर लोगे ऐसे बोथ साइड स्क्वायर, तो इसे कोई परेशानी, बोथ साइड स्क्वायर कर सकते हैं। तो इधर करोगे तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर आ गया, यानी a square plus b square और प्लस टू ए बी होगी ना, और इक्वल में पच्चीस हो जाएगा, ठीक है। इसे अब हटा दो। अब देखो a square plus b square यही ना पूछ रहा था, तो a square plus b square यहाँ पे हम रख देते हैं, a square plus b square, और इधर टू ए बी है, टू ए बी है ना यहाँ पे दोस्तों, तो टू ए बी ये रखोगे, ए क्या है मेरा एम और बी क्या है मेरा वन बाई एम, तो एम एम से काटोगे कट गया यानी एक, तो ये दो जो है इससे जाके घट जाएगा, पच्चीस में से दो को घटा दोगे यानी तेईस, तो हमारा a square plus b square का वैल्यू कितना आ गया तेईस, आंसर बी बन जाएगा। बताइए सात क्रमागत विषम पूर्णांकों का योगफल जो है एक सौ तैंतीस है, तो न्यूनतम विषम पूर्णांक कितना होंगे, न्यूनतम विषम पूर्णांक कितना हो जाएंगे दोस्तों। तो देखिए हम लोग क्या करते हैं कि मान लेते हैं कि प्रथम जो है न्यूनतम विषम पूर्णांक एक्स है, तो सात क्रमागत क्या हो जाएगा, तो एक हो जाएगा एक्स, दूसरा हो जाएगा एक्स प्लस टू, तीसरा हो जाएगा एक्स प्लस फोर, है ना, और चौथा क्या हो जाएगा एक्स प्लस सिक्स। ऐसे करके हम लोग एक्स प्लस टेन तक करेंगे। क्यों? क्योंकि हमें कितना चाहिए, सात चाहिए क्रमागत, तो सात के लिए टेन तक आना पड़ेगा। अब देखो टेन और ट्वेल्व तक आना पड़ेगा ना, एक्स प्लस ट्वेल्व तक कितना आ गया, तो हमारी टोटल सात बनेगी। ये चार के बाद कितना, छः आठ तब दस है ना, तब बारह, ये टोटल काउंट करेंगे तो सात आ जाएगी। सभी को ऐड करो तो कितना आ जाएगा, तो सभी को ऐड करेंगे हम लोग, यहाँ पे ऐड करते हैं, सभी को ऐड करेंगे हम लोग तो आ जाएगा सेवन एक्स और प्लस हो जाएगा आपका फोर्टी टू। सभी को ऐड करोगे तो कितना है एक सौ तैंतीस, यही ना योगफल दे रखा है, तो इसमें से घटा दो इसको तो कितना बन जाएगा एक्स इक्वल आपका एक सौ तैंतीस में से बयालीस घटा दोगे तो नाइन्टी वन आ जाएगा। नाइन्टी वन को सेवन से डिवाइड कर दो, कटेगी क्या वन टाइम्स में और थ्री, यानी तेरह टाइम में कट गया।
तो हमारा न्यूनतम जो विषम पूर्णांक है वो कितना आ गया, न्यूनतम जो एक हमने माना था वो था तेरह। करेक्ट आंसर ऑप्शन डी बन जाएगा। अगला प्रश्न देखेंगे हम लोग, कह रहा है क्या कि निम्नलिखित में से मिलान हमें करना है, तो आइए हम लोग मिलान करते हैं। देखिए क्या दिया है, न्यूक्लियस, न्यूक्लियस किससे है, तो न्यूक्लियस डीएनए संश्लेषण से। माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया किससे है बताइए, तो माइटोकॉन्ड्रिया बोलेंगे कि श्वसन से है। और क्लोरोप्लास्ट किससे है, तो क्लोरोप्लास्ट बोलिएगा आप प्रकाश संश्लेषण से। और राइबोसोम किससे से है, तो राइबोसोम बोलिएगा आप कि प्रोटीन संश्लेषण से। तो आंसर कौन सा फुलफिल हो रहा है हमारा, तो आप बोलोगे correct answer option D fulfil हो रहा है, ऑप्शन डी। अगला बताइएगा कि जल में घुलते समय CO2 मतलब कार्बन डाइऑक्साइड गैस उत्पन्न क्या करती है, क्या उत्पन्न करती है, तो दुर्बल अम्ल को उत्पन्न करती है। आंसर सी बनेगा, दुर्बल अम्ल यानी कार्बोनिक अम्ल को करती है उत्पन्न। बताइएगा, कह रहा है क्या कि सिरका डैश का व्यापारिक नाम है, किसका व्यापारिक नाम है, तो आप बोलोगे सिट्रिक अम्ल का है। सिट्रिक अम्ल का जो है सिरका व्यापारिक नाम है, आंसर सी बनेगा। अगला प्रश्न देखेंगे तो एक से बीस तक से संख्या चुनी जाती है ना, एक से बीस तक संख्या चुनी जाती है, इसके पांच, इसके पांच अथवा छह से विभाज्य होने की प्रायिकता क्या है आपको बतानी है। क्या होगी, तो देखो प्रायिकता हमें निकालनी है तो पहले क्या क्या आ सकती है, पाँच से विभाज्य होने पाँच, दस, पंद्रह और बीस, ये चार आ सकती है। और छः से विभाज्य होने छः, बारह, अठारह, ये तीन ही है ना, क्योंकि हमें दी गई जो है प्रायिकता इसी को विभाज्य करना है। तो ये जो हमारी हो जाएगी टोटल, पहले तो हम क्या करेंगे, जो हमारी एन एस है वो कितनी है, ट्वेंटी, पाँच से विभाज्य होने वाली, और छः से विभाज्य होने वाली ये सेवन है। ओके, तो ये सात टोटल है, किससे, बीस से। तो आंसर ऑप्शन नंबर ए है प्रायिकता हमारी। बताइए क्रायोजेनिक्स एक विज्ञान संबंधित है, किससे है, आंसर बोलोगे निम्न तापमान से, आंसर बी बनेगा, निम्न तापमान से है। बताइए पदार्थ में निम्नलिखित में से किस अवस्था को बोस कंडेंसेट आइंस्टाइन के नाम से जाना जाता है। आपको पता है पदार्थ की तीन अवस्थाएं होती है, बट होती टोटल पांच है, है ना। तीन अवस्थाएं ठोस, द्रव, गैस है, चौथा है प्लाज्मा और पांचवा है बोस कंडेंसेट आइंस्टाइन। तो यानी क्या है, तो पदार्थ की अवस्थाएं हैं। तो आंसर क्या बोलोगे, ये कैमी अवस्था है, तो पंचम, आंसर बी बनेगा, चतुर्थ तो प्लाज्मा है। प्रकाश का तरंग सिद्धांत प्रतिस्थापित किया गया था, किनके द्वारा किया गया था, तो आंसर क्या बोलोगे आप, करेक्ट आंसर बी, ह्यूगेंस के द्वारा किया गया था। किनके द्वारा, ह्यूगेंस के द्वारा प्रकाश के तरंग का सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया था। जब किसी पिंड पर कोई स्थिर बल का प्रयोग किया जाता है तब एक समान डैश से चलेगा, एक समान किससे चलेगा, तो त्वरण से चलेगा, एक समान त्वरण से चलेगा, आंसर सी बनेगा।
प्रकाश की गति न्यूनतम होगी जब यह गुजरती है, किससे होकर गुजरेगी? तो आंसर बोलोगे आप कांच से होकर गुजरेगी, तब आंसर सी बन जाएगा। अगला प्रश्न देखिएगा, तीन वस्तुओं में से प्रत्येक को एक सौ अस्सी रुपये के मूल्य पर खरीदा जाता है, ठीक है, उनमें से एक को दस प्रतिशत की हानि पर बेचा जाता है, अन्य दो वस्तुओं को ऐसे मूल्य पर बेचना है कि उसे पूरे सौदे में पच्चीस प्रतिशत का लाभ हासिल किया जा सके। तो दो वस्तुओं पर लाभ प्रतिशत कितना होना चाहिए ये हमें निकालनी है। तो चलिए हम लोग निकालते हैं कितना लाभ प्रतिशत आनी चाहिए। देखिए पहले हम क्या करेंगे इसमें कि जो आ, हम तीन वस्तुओं का क्रय मूल्य है उसको बराबर करते हैं, कितना है वन थर्ड, कितना दस प्रतिशत का छूट दे रहा है, मतलब कि माइनस दस करते हैं, प्लस वन थर्ड और गुने एक्स प्लस वन थर्ड और गुने एक्स, ये कितने के बराबर है पच्चीस के बराबर। ओके, अब देखो इसे सॉल्व करते हैं हम लोग तो कितना आ जाएगा एक्स बट्टे तीन प्लस एक्स बट्टे तीन इक्वल कितना हो जाएगा पच्चीस, और ये नंबर वाला है तो इधर आ जाएगा प्लस में आ जाएगा दस बट्टे तीन, क्योंकि इधर माइनस में है तो दस बट्टे तीन आ जाएगा। अब इसका हम लोग सॉल्व करते हैं एलसीएम, तो कितना हो जाएगा two x by three equal इधर हो जाएगा eighty five by three, three से थ्री कैंसिल, तो एक्स इक्वल क्या हो जाएगा x equal eighty five, eighty five by two होगा, काटो टू से कितना हो जाएगा forty two point five percent. तो आंसर कितना आ गया हमारे पास, आंसर आ गया forty two point five, correct answer option C बन गया। अगला प्रश्न देखेंगे, कह रहा है कि किसी दीपक की बत्ती से तेल जो है ऊपर उठता है, यह किसके कारण ऊपर उठता है? तो आंसर क्या बोलिएगा, आंसर बोलेंगे केशिकत्व के कारण उठता है। करेक्ट आंसर ऑप्शन डी होगा, केशिकीय क्रिया के कारण। अगला बताइएगा, मोटर के पश्च दृश्य के लिए कौन सा दर्पण व्यवहार करता है? मोटर कार के जो है पश्च दृश्य के लिए कौन सा दर्पण व्यवहार करता है? तो आंसर क्या बोलोगे आप, उत्तल दर्पण। वही यदि उसका हेडलाइट के लिए यूज किया जाए तो अवतल दर्पण का है ना। आंसर यहाँ पे डी डी करेक्ट होगा। तड़ित चालक निर्मित होता है, किससे चालक निर्मित होता है? तो तांबा से। आंसर बी बनेगा तांबा। अगला प्रश्न है कि पदार्थ का लघुत्तम अंश है, पदार्थ का लघुत्तम अंश क्या है? तो आंसर बोलोगे क्वार्क है। करेक्ट आंसर डी बनेगा क्वार्क। निम्नलिखित में सबसे अधिक पारिस्थितिक अनुकूलन अनुकूल जो है ईंधन है, कौन है? निम्नलिखित में सबसे अधिक पारिस्थितिक अनुकूल क्या है? तो आंसर बोलोगे करेक्ट आंसर सी हाइड्रोजन है। राइट आंसर सी बनेगा हाइड्रोजन। अगला प्रश्न देखिएगा, निम्नलिखित में से सुमिलित करना है, हमें निम्नलिखित सुमिलित करना है। विटामिन सी बेरी बेरी और विटामिन डी स्कर्वी, नहीं विटामिन सी से स्कर्वी रोग होता है, विटामिन बी से बेरी बेरी होता है, है ना। चलिए अभी तो यहाँ से एक का हमें दो मिला है। आइए नेक्स्ट आगे देखते हैं। विटामिन बी से बेरी बेरी होता है तो बी वाला कहाँ चल जाएगा आपका, और विटामिन ए से क्या होता है दोस्तों? तो रतौंधी होता ही होता है। यानी आंसर कौन सी बन रही है हमारी? ऑप्शन नंबर आपकी सी बन रही है, ऑप्शन सी बन रही है। अगला बताइएगा, चौदह सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्ताकार तार को काटा जाता है और उसे वर्गाकार मोड़ा जाता है, तो वर्ग का हमें क्षेत्रफल निकालना है, तो क्या हो जाएगा बताना है। वृत्ताकार तार की परिधि क्या हो जाएगी? टू पाई आर एच, क्यों? क्योंकि वो बेलन के आकार में होगी। टू पाई आर पहले हम लोग लेते हैं, ये हमारी आधार की वृत्ताकार तार का है तो इसलिए वृत्त का परिधि लेंगे two pi R. Two pi R में आप देखोगे तो यहाँ पे टू पाई आर, टू और पाई की वैल्यू बाईस बट्टे सात और गुन्ने आर की वैल्यू फोर्टीन, काटो टू टाइम्स में कितना हो गया? चौवालीस दूने एट्टी एट। ये एट्टी एट क्या आ गया आपके पास? परिधि आ गया। अब हम मान लेते हैं वर्ग की भुजा ए है, ठीक है, वर्ग की भुजा ए है, ये परिधि जो है ना इसके परिमाप के बराबर है, वर्ग के परिमाप के बराबर। तो चार से काटो कितने टाइम्स में? दो और दो, यानी वर्ग की भुजा कितना आ गया? बाईस आ गया। तो वर्ग का क्षेत्रफल नहीं निकालोगे, बस इसका स्क्वायर कर लो, बाईस का कितना हो जाएगा? चार सौ चौरासी। आंसर आपके सामने ऑप्शन नंबर सी, चार सौ चौरासी सेंटीमीटर स्क्वायर। अगला बताइए, ई ई जी का प्रयोग डैश व्याधि के निदान के लिए किया जाता है, ई ई जी, तो आंसर बोलिएगा मस्तिष्क के लिए, आंसर सी बनेगा, मस्तिष्क के लिए होता है इलेक्ट्रो इंसेफ्लोग्राम, इलेक्ट्रो इंसेफ्लोग्राम। बताइएगा, रेडियो सक्रियता का आविष्कार करने वाले वैज्ञानिक कौन है? रेडियो सक्रियता का आविष्कार करने वाले हेनरी बेकरल है। कौन है? Henri Becquerel. Correct answer option D बनेगा। कब किए थे? अठारह सौ छियानवे ईस्वी में किए थे। अगला बताइएगा, आधुनिक स्त्री जो है वैद्युत वैद्युतिक स्त्री जो है, वैद्युतिक स्त्री में अभ्रक का प्रयोग होता है। क्यों होता है अभ्रक का प्रयोग? बिकॉज क्योंकि ताप तथा विद्युत दोनों का यह कुचालक है, इसलिए किया जाता है। आंसर करेक्ट आंसर डी बनेगा। अगला बताइएगा, इसमें पूछा गया क्या, गणित है आपका, इसको इससे गुणा करने पे अंतिम तीन अंक क्या आएंगे ये आपको बताना है। अंतिम तीन अंक, तो अंतिम तीन अंक क्या आएंगे? तो हम दोनों संख्या के गुणनफल का इकाई अंक लेते हैं, ठीक है, ये एक लो और ये छह लो, ओके। तो इससे गुणा करते हो, ये तो पहली टर्म में होगी ही होगी, तो क्या लास्ट में छः नहीं आना चाहिए? बिल्कुल आना चाहिए। तो क्या छः इसमें है? नहीं, कट गया। इसमें छः है? नहीं। इसमें छः है? हाँ। इसमें है? नहीं, यानी ऑप्शन नंबर सी बन गया करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न देखिएगा, जल में जो है सामान्य लवण के घोल में होता है, क्या होता है घोल में? तो आंसर बोलोगे आप, घोल में सोडियम के धनात्मक आयन एवं क्लोरीन के ऋणात्मक आयन होते हैं। तो आंसर क्या बन जाएगा? ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। देखिए अगला क्वेश्चन है कि एच सी एल जो है C H three C double O H से अधिक शक्तिशाली अम्ल है, क्यों? क्योंकि यह एच प्लस आयन जो है उत्पन्न करने हेतु संपूर्ण आयनित हो जाता है। तो आंसर क्या बन जाएगा? ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा।
अगला देखिए, कह रहा है कि एक शंकु के वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल कितना दिया है, पैंसठ पाई सेंटीमीटर स्क्वायर, ओके, और इसके आधार की त्रिज्या कितना है, पाँच सेंटीमीटर। तो शंकु का आयतन और शंकु का आयतन का आधा क्या होगा, तो पहले हम लोग को शंकु का आयतन निकालना होगा, तो आधा बता दोगे आप, पाई का वैल्यू रखना नहीं बिकॉज पाई में ही आंसर दे रखा है। तो आइए हम लोग यहाँ पे इसका वैल्यू निकालते हैं, ठीक है। पहले तो हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे दोस्तों, पहले हम लोग मान लेते हैं क्या कि हमारी तिर्यक ऊंचाई क्या है, एल मान लेते हैं। तो पाई आर एल इक्वल कितना दे रखा है, पैंसठ पाई दे रखा है ना। अब देखो पाई से पाई कैंसिल हो गया, हमें एल फाइंड करना है तो पैंसठ और आर की वैल्यू दे रखा है, आर की वैल्यू कितना है, पाँच है, पाँच से काटो तेरह, यानी एल की वैल्यू कितना आ गया, तेरह आ गया। यहाँ से क्या हम हाइट नहीं निकालेंगे, तो हाइट इक्वल हो जाएगा एल, एल कितना है तेरह का होल स्क्वायर माइनस फाइव का होल स्क्वायर जो हमारी आर है। अब इसे निकालो बाई पाइथागोरस रूल से, तो तेरह का वन सिक्स नाइन, फाइव का ट्वेंटी फाइव करोगे तो एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस से कितना होता है बारह, यानी कि हाइट भी आ गया मेरा बारह, एल भी आ गया तेरह और रेडियस तो हमारा पाँच है ही। अब शंकु का आयतन निकाल लेते हैं। शंकु का आयतन one by three pi r square h होता है, one by three pi r square h होता है, ओके। अब देखो वन बाई थ्री पाई का वैल्यू रखेंगे बाईस बट्टे सात, नहीं पाई की तो पाई ही रहने देना हमें, पाई का पाई, आर स्क्वायर कितना है पाँच, पाँच से करोगे तो पच्चीस, ठीक है। एच कितना आया है हम लोग का, तो बारह आया है, तीन से काट सकते हो चार टाइम में, पच्चीस चौका कितना होता है तो सौ होता है और पाई तो रहेगा ही, तो कितना आ गया आपके पास सौ पाई। आंसर देखिए कौन सा है ऑप्शन नंबर, तो ऑप्शन नंबर आपका करेक्ट सी है। बताइए ए बी सी क्रमशः पंद्रह, दस और बी तीस दिनों में कार्य को पूरा कर सकते हैं ना, और बी और सी दोनों हर जो है तीसरे दिन ए की सहायता करते हैं, तो कार्य कितने दिनों में पूरा हो जाएगा ये हमें बतानी है। कार्य कितने दिनों में पूरा हो जाएगा, चलिए इसे हम लोग बना के देखते हैं। तीनों के द्वारा तीन दिन में किया गया कार्य क्या होगा, तो तीन बट्टे दस होगा क्योंकि तीनों कार्य कर रहे हैं, प्लस एक बट्टे पंद्रह होगा, प्लस एक बट्टे तीस होगा, होगा ना, ये जो आप देख रहे हैं। चलिए अब इसका एलसीएम लेके हम लोग ऐड करते हैं तो कितना आ जाएगा, एलसीएम तो तीस होगा इसका, ये कितना होगा तीन तीन नौ और ये होगा दो, नौ दो ग्यारह, ग्यारह एक बारह, टोटल बारह बट्टे तीस आ गया। अब बारह बट्टे तीस को आप इसको और भी छोटा कर सकते हैं तीन से, है ना, तो छः से कर सकते हैं, छः पच्चे तीस और छः दूना बारह, यानी दो बट्टे पाँच काम पूरा करेंगे तीन दिनों में। तो ये जो दो बट्टे पाँच है काम पूरा करेंगे, लेकिन चार बट्टे पाँच जो है पूरा करने में उनको समय कितना लगेगा ये हमें बताना है, ठीक है। तो ये चार बट्टे पाँच काम पूरा करने में लगा समय उनको कितना होगा, तो तीन गुने दो, कितना हो जाएगा? छः दिन। शेष काम कितना बच गया? तो चार बट्टे पाँच है ना, तो एक में से चार बट्टे पाँच को घटा लो, कितना बच गया? एक बट्टे पाँच। शेष काम को ए के द्वारा करने में कितना समय लगेगा? दस काम करता है ए, यहाँ पे काटो दो से, दो दिन में जो है ए काम कर लेगा। ओके, अब जब ए काम कर लेगा तो कार्य जो है समाप्त होने में लगा समय कितना हो जाएगा? छः और प्लस दो, कितना दिन लगेगा? आठ दिन लगेगा। तो आंसर क्या बन जाएगा हमारा? राइट आंसर बी हो जाएगा, आठ दिन। अगला बताइए कि आर्द्र हवा में लोहे की जंग में शामिल है, क्या है शामिल? तो आंसर बोलोगे आप लोहा का जलयोजन, आंसर ए बनेगा, लोहा का जलयोजन शामिल है इसमें। अगला प्रश्न है कि एक धातु जो है जिले से लोहे के साथ मिलकर स्टेनलेस स्टील बनाती है, वह है, वह क्या है? तो वह बोलोगे क्रोमियम है। आंसर बी बनेगा क्रोमियम। दस प्रतिशत, बारह प्रतिशत, पंद्रह प्रतिशत, तीन सामान्य छूट डैश की एकल छूट के बराबर है। आइए हम लोग बताते हैं किसके एकल छूट के बराबर है। कितना है? दस, बारह, पंद्रह। दस, बारह, पंद्रह आप देखोगे तो सौ से दस घटा दोगे तो नब्बे बट्टे सौ गुने बारह है तो eighty eight, okay by hundred, फिर कितना है पंद्रह, यानी कितना हो जाएगा पचासी बट्टे सौ। अब जो कटने वाला है इसे काटो, जो नहीं कटने वाला नहीं काटो। इस सौ से सौ कैंसिल, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, और भी काट सकते हो। चलो अब इसे मल्टीपल करके डिवाइड करोगे तो आ जाएगा sixty seven point three two, इतना आ गया। अब जो है हमारा छूट दो, छूट दिया गया है किस पे? हंड्रेड पे, तो बस इसमें हंड्रेड घटा लो, घटाओगे तो कितना आ जाएगा आपके पास? Thirty two point six eight. तो आंसर कितना बन गया हमारे पास? बत्तीस दशमलव छः आठ प्रतिशत आंसर बन गया, option number B correct answer बन गया। अगला प्रश्न बताइएगा, कह रहा है कि तीन व, तीस वस्तुओं का क्रय मूल्य जो है एक्स वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है, यदि लाभ जो है पच्चीस प्रतिशत है तो एक्स का वैल्यू हमें फाइंड करके बताना है कितना होगा। तो आइए हम लोग बनाते हैं कितना रुपया होगा। देखिए यहाँ पे क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य क्या दे रखा है, क्रय मूल्य जो है एक्स है और यह विक्रय मूल्य के बराबर है, ऐसा ही दे रखा है ना। ये जो हैगा यहाँ पे देखिए, देखिए यहाँ पे क्या दे रखा है, जो क्रय मूल्य है हमारा, क्रय मूल्य यह विक्रय मूल्य इक्वल कितना दे रखा है, तो सौ था, अब बढ़ कितना जा रहा है पच्चीस प्रतिशत, यानी एक सौ पच्चीस हो जा रहा है। तो अब देखो कैसे इसे बनाते हैं हम लोग, पता ही है आपको, एक्स बट्टे तीस, एक्स बट्टे तीस करेंगे और ये जो है अपने डिवाइडर में ही रहेगी, तो इसे काट दो, पच्चीस चौका सौ और पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, चार बट्टे पाँच रहेगा, है ना। तो ये देखो चार बट्टे पाँच और ये तीस जो है आपके कहाँ चल जाएगी, ऊपर चली जाएगी, काटो पाँच छक्के तीस, यानी कितना हो जाएगा एक्स की वैल्यू चौबीस। तो कितना प्रतिशत का उसको ये हो जाएगा, तो आंसर बनेगा एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, चौबीस, यानी क्रय मूल्य उसका निकल जाएगा चौबीस रुपया। आंसर ए करेक्ट हो जाएगा। एक वयस्क के टिकट का मूल्य जो है कितना है, बारह सौ रुपये है, और एक बच्चे के टिकट का मूल्य कितना है, आठ सौ रुपये है। दो वयस्क के साथ एक बच्चा निःशुल्क जा सकता है। यदि समूह में पच्चीस वयस्क और पाँच बच्चे हैं तो समूह को कितनी छूट मिलेगी प्रतिशत में हमें बताना है। पच्चीस वयस्क है और पाँच को बच्चा निःशुल्क जा सकता है, तो कुल बचत कितना हुआ, पाँच गुने बच्चों का टिकट, तो पाँच गुने आठ सौ करोगे तो कितना हो जाएगा, चार हजार। और जो कुल टिकट का लागत है वो कितना है, पच्चीस गुने बारह सौ, तो बारह और पच्चीस में गुना करोगे तीस हज़ार, और प्लस जो है, आइए इधर बताते हैं यहाँ पे देखिए, पहले जो पांच बच्चों जो कुल बचत होता है हमारा कितना है, पाँच गुने बच्चों का टिकट मूल्य कितना है, आठ सौ रुपया, कितना टोटल चार हजार होगा। ठीक, अब देखिए जो टिकट लागत है कुल वो कितना है, तो बारह सौ रुपया है, है ना, तो पच्चीस वयस्क है तो पच्चीस गुने बारह करोगे तो तीस हज़ार आएगा। ठीक है, सीधे हम तीस हज़ार लिखते हैं, तीस हज़ार। अब प्लस जो है पाँच गुने आठ सौ होगा, क्योंकि पाँच बचे तो चार हज़ार सीधे यहाँ पे लिख देते हैं। ठीक है, इस दोनों को ऐड करोगे तो कितना आ जाएगा, चौंतीस हज़ार, चौंतीस हज़ार हो गया। अब बचत जो प्रतिशत होगी किसी पे होगी, चौंतीस प्रतिशत पे कितना से, ये चार हज़ार के ना बचत हो रहा है, और गुने सौ काटो, तीन जीरो दो और एक तीन, तीन जीरो कट गया। अब इसे काटो तो कितना आ जाएगा, ग्यारह दशमलव सात छः प्रतिशत की जो है उसे छूट मिलेगी। कितना मिलेगा, ग्यारह दशमलव सात छः प्रतिशत की हमें छूट मिलेगी। ऑप्शन नंबर आपका राइट आंसर डी बन जाएगा। अगला प्रश्न देखिएगा, कह रहा जब इतना को भिन्न के रूप में बदला जाता है तो परिणाम क्या आएगा। ये देखो ये बार बार आ रहा है three six three six three six recurring है, तो इसे हम लोग कैसे बदलते हैं आपको पता होना चाहिए। तो छत्तीस माइनस जीरो बट्टे सौ में से एक घटाते मतलब निन्यानवे लिखेंगे, दो जीरो है मतलब दो डिजिट है इसलिए निन्यानवे, तो कितना हो जाएगा thirty six by ninety nine. इसे और भी छोटा कर सकते हैं आप, तो छः से छः से हो सकती है, नहीं तीन से हो सकती है, तो कितना हो जाएगा तीन एकम तीन, तीन दूना छः, तीन से करो तीन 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 तीन, और भी कट सकते हैं, तीन चौक बारह और तीन से ग्यारह टाइम, यानी चार बट्टे ग्यारह। देखिए ऑप्शन नंबर कौन है, तो राइट आंसर ऑप्शन बी है आपका। बताइएगा, राजन एक मशीन जो है बावन लाख रुपए में घाटे में बेचता है, यदि उसने बासठ लाख रुपया में बेचा होता है तो उसका लाभ उसके पहले घाटे का नौ गुना होता, तो मशीन का क्रय मूल्य क्या होगा हमें बताना है। आइए बताते हैं कितना होगा इसका क्रय मूल्य। कि यहाँ पे सीपी कितना दे रखा है, एक लाख रुपया में हमें लेना है, ठीक है, और घाटा कितना का हो रहा है, तो हो रहा है एक्स में से बावन, ये भी लाख में ही लेना है, ठीक है, ये भी लाख में, ये भी लाख में ही लेना है, ओके। अब बासठ लाख रुपया में बेचने पे जो लाभ होगा वो कितना होगा, तो सिक्सटी टू माइनस एक्स लाख होगा, होगा इतना लाख। अब देखो अकॉर्डिंग टू प्रश्न हम लोग चलेंगे तो कितना हो रहा है उसको, नौ गुना हो रहा है। किससे हो रहा है, तो जो घाटे पे बेचा गया, घाटे पे कौन था, एक्स माइनस फिफ्टी टू वाला था, है ना, इतना ही था। जो प्रॉफिट कितना हो जा रहा है तो बासठ माइनस एक्स हो रहा है, यही ना हो रहा है। चलो अब हम इसे मल्टीपल करते हैं तो ये नाइन एक्स हो जाएगा और एक करोगे तो कितना हो जाएगा, तो नाइन गुने फिफ्टी टू हो जाएगा। नाइन गुने फिफ्टी टू इक्वल कितना हो जाएगा, सिक्सटी टू माइनस एक्स हो जाएगा। अब देखो ये माइनस में इधर आ जाएगा प्लस, यानी टेन एक्स हो जाएगा और ये उधर जाके जुट जाएगा। तो कितना हो जाएगा हमारे पास, टेन एक्स इक्वल जो हो जाएगा हमारे पास टोटल आ जाएगा पाँच सौ तीस आ जाएगा। ये पाँच सौ तीस आ जाएगा, इसको दस से इसे काटो तो कितना हो जाएगा, एक्स की वैल्यू आ जाएगा फिफ्टी थ्री लाख आ जाएगा। एक्स की वैल्यू फिफ्टी थ्री लाख आ गई तो फिफ्टी थ्री जो लाख हुई है हमारे पास क्या आ गया, आंसर आ गया है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा बन गया, राइट आंसर ऑप्शन बी। अब बताइए यदि किसी बिजली के बिल में पच्चीस प्रतिशत की छूट दी जाती है तो अभी, अभी भी जो है कितना सत्रह सौ अट्ठासी रुपये का भुगतान होना बाकी है। तो शुरू में बिल कितना था ये हमें बताना है। तो शुरू में कितना बिल था तो आइए हम लोग निकाल कर देखते हैं शुरू में कितना था। शेष बिल जो होगा कितना होगा, पच्चीस प्रतिशत छूट यानी पचहत्तर होगा, सौ में से पच्चीस घटा दोगे तो ठीक है। हम मान लेते हैं प्रारंभिक बिल एक्स था, ओके। अब जो है एक्स का ही पचहत्तर परसेंट यानी एक्स का ये seventy five percent, seventy five by hundred होगा। ये किसके बराबर है, तो सत्रह सौ अठहत्तर लिखो, सत्रह सौ अट्ठासी के बराबर। ये काटो पच्चीस तिहाई पचहत्तर और पच्चीस चौका, यानी three x by four equal कितना है, सत्रह सौ अट्ठासी। अब कट सकता है क्या, और काटो इसे तीन पच्चीस पंद्रह दो, तीन नंबर सत्ताईस और तीन छः अट्ठारह। अब इसे बस चार से गुणा कर दो, पाँच सौ छियानवे गुने चार, तो आंसर कितने आ जाएंगे आपके पास, तेईस सौ चौरासी रुपये। तो आंसर बन जाएगा ऑप्शन नंबर डी। बताइएगा वर्तमान में पति और पत्नी के उम्र का योग जो है साठ है, तो चार साल पहले उनकी उम्र का अनुपात सात अनुपात छः था, तो पति की उम्र क्या होगी ये हमें बतानी होगी। पति की उम्र क्या हो जाएगी, तो हम मान लेते हैं वर्तमान पति का उम्र जो है एक्स है और पत्नी की उम्र साठ माइनस एक्स है। चलिए हम यहाँ पे बनाते हैं, हस्बैंड ले लेते हैं, यहाँ पे एक्स है और पत्नी की कितना है, हस्बैंड एक्स है और इनकी वाइफ का कितना है, तो साठ माइनस एक्स। अब देखिए अकॉर्डिंग टू प्रश्न तो एक्स माइनस फोर जो होगी चार साल पहले के लिए बोल रहा है, तो साठ माइनस एक्स माइनस फोर कितना के रेशियो में, सात बाई छः के रेशियो में। अब इसे क्रॉस मल्टीपल कर लीजिए आप, छः एक्स माइनस चौबीस होगा, ये करोगे कितना हो जाएगा चार सौ बीस माइनस सेवन एक्स और माइनस अट्ठाईस, इतना ही होगा ना। बस एक्स की वैल्यू यहाँ पे निकालो, ये माइनस में है इधर आ जाएगा प्लस, यानी तेरह हो जाएगा। तेरह एक्स इक्वल कितना हो जाएगा, ये जोड़ोगे तीन सौ बानवे या प्लस चौबीस तो हो जाएगा चार सौ सोलह टोटल हो जाएगा। तेरह से काट के देखो, काटोगे तो थर्टी टू टाइम्स में कटेगा, यानी एक्स की वैल्यू आ गई हमारे पास थर्टी टू। तो पति का उम्र कितना हो गया बत्तीस, और पति का ही वैल्यू पता करना था हम लोग को, उसके पति का, तो उम्र कितना निकल गया, बत्तीस वर्ष। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर। अब बताइए ए बी और सी के रेशियो में तीन दो और पाँच के रेशियो में दिया गया है five B minus A plus two C equal एक सौ पंद्रह है, तो बी का वैल्यू हमें पता करना है कि बी का वैल्यू होगा कितना। तो आइए यहाँ पे ए की वैल्यू देख लेते हैं, टू एक्स, बी की वैल्यू थ्री एक्स, सी की वैल्यू फाइव एक्स। ओके, इतना लेंगे हम लोग। चलिए यहाँ पे हम लोग सॉल्व करते हैं इसे, और ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है, आप इसे अच्छे से सॉल्व कर पाओगे। तो देखिए यहाँ पे जो भी हमारे पास वैल्यू दिया है two x three C five x जो भी है, तो इसे क्या हम ऐसे लिख सकते हैं, five B minus A plus two C equal कितना हो जाएगा, एक सौ पंद्रह होगा ना। सभी को अब ये करते हैं हम लोग, तो तीन गुने थ्री, ये फाइव गुने बी की वैल्यू कितनी है हमारे पास, थ्री एक्स है, माइनस ए की वैल्यू कितनी है, टू एक्स प्लस टू और मल्टीपल बाई फाइव एक्स होगी, इक्वल में आपका एक सौ पंद्रह यहाँ पे लिख देंगे, ठीक। अब इसे करोगे तो कितना हो जाएगा, तेईस एक्स इक्वल में यहाँ पे एक सौ पंद्रह होगा, काटो एक सौ पंद्रह को तेईस से तो पाँच टाइम में कटेगा, यानी एक्स की वैल्यू फाइव, तो बी की वैल्यू कितना है, वो तीन गुना है तो पंद्रह हो जाएगा। तो आंसर क्या बी का ही फाइंड करना था, तो आंसर ए हो जाएगा करेक्ट। बताइए यदि दो संख्याएं जो है के बीच का अंतर उनके योग का बीस प्रतिशत है तो बड़ी संख्या और छोटी संख्या का अनुपात क्या होगा, हमें बताना है। तो आइए हम लोग निकालते हैं क्या हो जाएगा। अकॉर्डिंग टू प्रश्न देखिएगा तो x माइनस वाई जो होगी यह किसके इक्वल में होगी, बीस प्रतिशत के बराबर, बीस प्रतिशत के x प्लस वाई के बराबर होगी, यही ना। अब चलिए बीस प्रतिशत यानी वन बाई फिफ्थ कर देंगे इसे, तो x minus y by x plus five equal कितना हो जाएगा, वन बाई फाइव होगा। यानी कह सकते हैं कि x प्लस वाई का वैल्यू कितना दे रखा है, फाइव, और x माइनस वाई की वैल्यू वन दे रखा है। अब जो है इसको योग अनुपात में हम ले ले चलते हैं तो कितना हो जाएगा यहाँ पे देखिए, पहले x प्लस वाई, ठीक है, प्लस x माइनस वाई करेंगे by x plus y minus x plus y, यही ना, इक्वल कर देंगे, पाँच एक छः हो जाएगा और नीचे करेंगे पाँच में से एक घटा देंगे तो चार हो जाएगा, ठीक। अब इसे और भी छोटा कर सकते हो, तीन बटे दो। अब देखिए क्या क्या इसमें कटने वाली है, तो अब देखोगे ये और ये कैंसिल, ये और ये कैंसिल, यानी ऊपर बच गया टू एक्स और नीचे बन गया टू वाई, इक्वल में थ्री बाई टू, टू से टू कैंसिल यानी एक्स की वैल्यू थ्री, वाई की वैल्यू टू आ गई। तो हमें यही तो निकालनी थी, कितना ratio, three is to two, option number right answer C. अगला बताइए, यदि किसी मूलधन का चक्रवृद्धि ब्याज पर दूसरे और तीसरे वर्ष प्राप्त होने वाली जो राशि है क्रमशः कितना है, सोलह हजार आठ सौ चौवन और सत्रह हजार आठ सौ पैंसठ दशमलव दो चार रुपया है, तो ब्याज दर कितना होगा ये हमें बताना है। तो ब्याज दर कितना हो जाएगा, दोनों में से घटा लेंगे तो कितना आ जाएगा, एक हज़ार ग्यारह दशमलव दो चार। तो रेट आप निकालना है, रेट इक्वल कितना हो जाएगा, तो ब्याज जो निकला हमारा एक हज़ार ग्यारह दशमलव दो चार गुने सौ कितना मूलधन है, तो यही वाला है पहले वाला, तो लिखो सोलह हज़ार आठ सौ चौवन गुने एक वर्षों के लिए इसको काटो, काटिएगा तो आपके पास आ जाएगा टोटल छः प्रतिशत, ऑप्शन नंबर आपका सी बनेगा। अगला बताइएगा, कह रहा है कि मेघनाथ एक काम को पैंतालीस दिनों में पैंतालीस दिनों में पूरा कर सकता है, यदि उसकी जो है जयश्री की सहायता की जो कि पचास प्रतिशत अधिक कार्यक्षम कार्यक्षम है तो कितने समय में जो है दोनों काम साथ में मिलकर पूरा कर लेंगे। कितने समय में कर लेंगे, एक जो है सौ प्रतिशत करता है और एक जो है डेढ़ सौ की क्षमता है, यानी कि आप देखोगे तो कैसे हो जाएगा, पच्चीस चौका सौ और पच्चीस छक्के, यानी कि दो रेशियो तीन के रेशियो में ये लोग काम कर रहे हैं, दो और तीन के रेशियो में, ठीक है। अब देखेंगे हम लोग कि मेघनाथ और जयश्री जो समय का अनुपात इनका क्या होता है, जस्ट अपोजिट हो जाएगा, तो थ्री इस टू टू के रेशियो में आ जाएगा, ठीक है। तो जयश्री काम समाप्त कर लेगी कितना, टोटल पैंतालीस घंटे है ना, तो पैंतालीस और गुने दो बट्टे तीन हो जाएगा, तीन से काटू तो पंद्रह, पंद्रह दूना तीस, तीस घंटे में होगा। तो दोनों मिलकर कितने दिनों में करेंगे, तो पैंतालीस गुने तीस, पैंतालीस गुने तीस और प्लस पैंतालीस प्लस तीस कर देंगे तो कितना हो जाएगा पचहत्तर, पैंतालीस प्लस तीस पचहत्तर। अब इसे काटेंगे हम लोग तो कितना आ जाएगा, टोटल काटोगे तो अट्ठारह घंटा आ जाएगा, आंसर डी बन जाएगा। अब बताइए, एक कंपनी का लागत जो है ग्यारह साल का औसत राजस्व जो है सतहत्तर लाख है, यदि पहले छः साल का औसत बहत्तर लाख है, यदि अंतिम छः वर्ष का औसत लागत कितना है चौरासी लाख है, तो छठे वर्ष का राजस्व हमें ज्ञात करना है कितना हो जाएगा। तो कितना हो जाएगा, छः गुने बहत्तर और प्लस छः गुने चौरासी माइनस ग्यारह गुने सतहत्तर, ये होगा। बस इसे आप कैलकुलेट कर लो, कैलकुलेट कर लो कितना हो जाएगा eighty nine lakh, right answer option D बन जाएगा। अगला बताइएगा, एक आयत का परिमाप का आधा भाग जो है तीस सेंटीमीटर है, यदि आयत की लंबाई उसकी चौड़ाई से छः सेंटीमीटर अधिक है तो आयत का क्षेत्रफल हमें बताना है। एल बी कितना दे रखा है, तीस दे रखा है, ठीक है। छः प्लस बी प्लस बी कितना हो जाएगा तीस, यानी कितना हो जाएगा टू बी, इसे घटा दो चौबीस से दो काटोगे तो बारह, बी की वैल्यू कितना आ जाएगी बारह आ गया। एल की वैल्यू छः प्लस बारह अट्ठारह हो जाएगा, तो क्षेत्रफल निकालने के एल इंटू बी बारह इंटू अट्ठारह कर लो तो कितना हो जाएगा एल, ये करोगे तो दो सौ सोलह सेंटीमीटर स्क्वायर, ऑप्शन बी बन जाएगा। अगला प्रश्न देखिएगा, कह रहा है दो संख्याओं जो है बारह और अड़तालीस का तृतीय अनुपात क्या होगा ये हमें बताना है। तो बारह गुने एक्स इक्वल अड़तालीस गुने अड़तालीस होगा, ये निकाला जाता है तृतीय अनुपात, बारह चौका अड़तालीस यानी कितना हो जाएगा आठ चौका बत्तीस, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। अगला बताइए, यदि किसी बेलनाकार वस्तु के वक्र सतह का क्षेत्रफल जो है 616 सेंटीमीटर है, 600 सेंटीमीटर स्क्वायर है, ऊंचाई 14 है, तो उसकी त्रिज्या क्या होगी, है ना। तो बेलन का आपको पता है टू पाई आर एच होता है, two pi R H equal कितना है छः सौ सोलह है, दो से काटोगे तो कितना हो जाएगा ये तीन और जीरो आठ, तीन सौ आठ होगा, है ना। हमें फाइंड करना है यहाँ पे आर की वैल्यू, आर इक्वल कितना हो जाएगा तो तीन सौ आठ बट्टे बाईस बट्टे ऊपर में चल जाएगा सेवन और ये आ जाएगा आपके पास हाइट जो है चौदह हो जाएगा। सात से काटो टू से, ये टू से काटोगे तो वन फाइव और फोर होगा। एक सौ चौवन को काटोगे बाईस से तो कितना टाइम से कटेगा, ये कटेगा आपका सेवन टाइम्स में, यानी आर की वैल्यू आ जाएगा सात centimetre. Option number B correct answer हो जाएगा। यहाँ पे आगे क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। छात्र एक परीक्षा में बैठे हैं, उनमें से एक ने दूसरे की तुलना में बाईस अंक अधिक हासिल किए और उसके अंक उन दोनों के अंक के योग का पचपन प्रतिशत थे, तो उन दोनों ने डैश अंक प्राप्त किए हैं। तो कितने अंक प्राप्त किए हैं, मान लेते हैं कि दूसरे छात्र एक्स प्राप्त करते हैं और पहले वाले एक्स प्लस बाईस, क्योंकि बाईस अंक अधिक हासिल करता है दूसरा वाला। अकॉर्डिंग टू प्रश्न हम लोग देखेंगे यहाँ पे तो क्या हो जाएगा, एक्स प्लस बाईस इक्वल क्या हो जाएगा, x plus plus x plus बाईस होगा। ये कितने प्रतिशत, पचपन प्रतिशत के। तो आइए यहाँ पे हम लोग सॉल्व करते हैं। एक्स प्लस बाईस जो है, ये जो अधिक वाला प्राप्त करता है वो कितना, तो एक्स प्लस एक्स प्लस बाईस इक्वल कितना हो जाएगा, पचपन प्रतिशत के। अब चलिए इसे डिवाइड करते हैं हम लोग, तो एक्स प्लस बाईस आ जाएगा, एक्स प्लस बाईस इक्वल कितना हो जाएगा, two x plus twenty two, x plus two x plus बाईस गुने ये हो जाएगा, पाँच से काट सकते हो आप इसे, तो ग्यारह और पाँच से काटोगे तो बीस आ जाएगा, ग्यारह बटे बीस, ठीक है। अब ये देखो तो एक्स प्लस बाईस, ठीक है, और इधर से ये टू एक्स है, तो इसे भी हम लोग कर लेते हैं एक्स प्लस ग्यारह। ये कैसे हो गया आप समझ रहे होगे, ये काट के दस कर लेंगे, इस कारण हुआ, ठीक है ना, क्यों यहाँ से कॉमन दो लिए हैं और इसे काट दिए हैं ना, तो हमारे पास इतना आ गया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे है ग्यारह एक्स प्लस बाईस और यहाँ है ग्यारह प्लस एक्स, है ना। तो अब इसे क्रॉस मल्टीपल करते हैं तो कितना आ जाएगा, टेन एक्स और प्लस कितना हो जाएगा दो सौ बीस, और इधर आ जाएगा ग्यारह एक्स और प्लस एक सौ इक्कीस आ जाएगा। अब यहाँ से दस एक्स में से एक घटा ये आ जाएगा तो घट जाएगा, यानी एक्स की वैल्यू कितना आ जाएगी, इधर घटा दो तो निन्यानवे आ जाएगी, एक्स की वैल्यू आ गई निन्यानवे, तो एक्स प्लस बाईस इसमें कर दो, निन्यानवे ऐड कर दो इसमें, तो कितना हो जाएगा ग्यारह और एक बारह, यानी एक निन्यानवे और एक एक सौ इक्कीस। तो ऑप्शन नंबर कौन सा मैच कर रहा है, ऑप्शन नंबर आपका करेक्ट आंसर ए मैच कर रहा है। अगला प्रश्न देखिएगा, मानसिक क्षमता एवं जांच, है ना, तो दिए गए विकल्प में संबंधित शब्द को हमें चुनना है। स्नूकर छड़ी से है तो क्रिकेट किससे संबंधित है बताइएगा, तो आप बोलोगे बल्ला से संबंधित है, है ना। अगला बताइए, कितने बोतल जो है, कितने कागज बोतल नहीं है, कितने कागज बोतल नहीं है, देखिए कितने कागज जो है बोतल नहीं, कितने कागज, है ना, कितने कागज जो है ये बोतल नहीं है, ये नहीं है, कितने कागज जो है जो बोतल नहीं है, तो आप क्या बोलोगे, ये का, ये बोतल नहीं है, ये वाला नहीं होना चाहिए, तो आप बोलोगे ये वाली है, तीन है ना, तो आंसर क्या बन जाएगा हमारा, और एक ये भी है, आठ और तीन दोनों ऐड कर दोगे तो ग्यारह, ऑप्शन नंबर क्या बन जाएगा, राइट आंसर ऑप्शन ए। अगला प्रश्न देखिए, नीचे दिए गए आकृति में आने वाली जो है अगली आकृति क्या आएगी ये बतानी है आपको। तो यहाँ पे पॉज करिए और इसे बताइए कि इसमें कौन सी आकृति आएगी। देखिए तो इसमें अगली आकृति जो आएगी ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न बताइएगा, इसमें बताइए कि अगली संख्या इसमें क्या भरी जाएगी, सोलह से तीस, तीस से बासठ, बासठ से एक सौ बाईस, तो एक दो सौ छियालीस, तो अगली संख्या क्या आने वाली है, अगली संख्या क्या आ जाएगी दोस्तों, तो यहाँ पे आ जाएगी देखिए सोलह गुना दो बत्तीस, बत्तीस में से दो घटा लो तो तीस, वैसे ही तीस, तीस दूना साठ में से दो घटा लो, सभी में से वही करा गया है, साठ दूना एक सौ बीस, बीस, बीस में से आपको बासठ दूना दो तो एक सौ चौंसठ, चौंसठ में मतलब कि एक सौ चौबीस में से आपको दो घटाना है, वैसे ही फिर इसमें करना है दो से गुना, फिर उसमें दो घटाना है, सभी को सेम वही कंडीशन करोगे तो यहाँ पे आ जाएगा आपका चार सौ नब्बे, करेक्ट आंसर ए बन जाएगा। देखिए यहाँ पे इसको पच्चीस, यहाँ पे चौंसठ, तो यहाँ पे क्या होगा, देखिए पाँच, ये दो कहने का मतलब है पाँच का स्क्वायर किया गया, पच्चीस, आठ दो कहने का आठ का स्क्वायर, इसका मतलब तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा ग्यारह का, एक सौ इक्कीस बताइएगा। यहाँ पे विषम संख्या, इस विषम कौन है अक्षर, तो विषम अक्षर आप देखोगे तो सभी लगातार अक्षर समूह है, बट यही एक लगातार नहीं है। देखोगे तो M N O, P Q R, T U V है ना। अब देखो इसमें बताना है, दो हमारे पास दिया है, चार और छः को क्या करना है, दो को कथन है, कौन सही होगा ये आपको बताना है, है ना। तो देखिए कौन सा सही होगा इसमें, पहला इक्वेशन में आप रख के देखोगे तो माइनस आठ आ रहा है, पहला में चार और छः को रखोगे, चार और छः को मतलब एक चेंज करोगे तो क्या आएगा आपके पास, पहला में माइनस आठ आ रहा है, माइनस आठ किसमें है, तो माइनस आठ बस एक एक ही में है, यानी ऑप्शन ए बन गया, क्योंकि ये बी में आ जा रहा है तो इसलिए ऑप्शन ए बन जाएगा। देखिए यहाँ पे दे रखा है क्या, आ, हमारे पास समुच्चय दे रखा है एक सौ बानवे, एक सौ चालीस, दो सौ बावन, इसे में से हमें सेम इसी की तरह सेलेक्ट करना है कौन सा होगा। तो आप देखोगे तो 140 और प्लस दो सौ बावन को ऐड करके दो से डिवाइड करोगे, है ना, तो कितना हो जाएगा, ये दोनों को ऐड करोगे तो तीन सौ बानवे में से दो से डिवाइड कर दोगे तो कितना आ जाएगा एक सौ छियानवे, एक सौ छियानवे में से चार को घटाना है तो एक सौ बानवे आ जाएगा। ओके, अब देखो उसी प्रकार आपको करना है किसको, तो ये एक सौ चौंतीस और दो सौ छियालीस को ऐड करके दो से डिवाइड करोगे तो आपके पास एक सौ छियासी आएगा, यानी ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। आगे बताना है आपको, कूट भाषा में लिखा गया है, इसको ये लिखा गया, इसको ये, तो आपको जॉक को बताना है कि क्या लिखा जाएगा। जैसे एफ को छः लिखा गया है ना, तो छः के बदले एक बढ़ाया गया है सात, इसको पंद्रह है ना, छः और पंद्रह को ऐड करो, गुने कर दो, छः और पंद्रह नब्बे हो जाएगा, चौदह गुने बीस कर दो, ठीक है, इस दोनों को ऐड कर दो तो कितना हो जाएगा, सभी को ऐड करोगे तो सात सौ चौदह आ जाएगा। सेम यहाँ पे वही करेंगे हम लोग, जी का वैल्यू सात और प्लस बारह है ना, यहाँ छः और पंद्रह इक्कीस हो जाएगा और गुने चौदह और बीस को ऐड करोगे चौंतीस, उसको गुना कर दो तो सात सौ चौदह आ रहा है। इसमें भी दो दो के पेयर ले करके जोड़ना है और जोड़ करके तब गुना करना है, यानी जी और एल को जोड़ दो तो कितना बन जाएगा, ये दोनों उन्नीस बन जाएगा, सात और बारह उन्नीस, और जो है हमारा यू और ई कितना हो जाएगा इक्कीस और प्लस पाँच करोगे तो छब्बीस, दोनों को गुना करोगे तो आ जाएगा इतना। सेम यहाँ पे दस और पंद्रह और ग्यारह और चार को जोड़ के दोनों को गुना कर दो तो कितना आ जाएगा चार सौ टोटल आ जाएगा, ऑप्शन ए बन जाएगा। अब यहाँ पे दिए गए विकल्प में से हमें चुनना है कौन सा क्रम आने वाला है। देखिए के ग्यारह है, ग्यारह के बाद बारह, बारह के बाद तेरह, तेरह के बाद चौदह आना चाहिए, यानी एन, एन से शुरू होने वाला तीन ही है मात्र। तो ये तीन में देख लेते हैं और क्या है, आर, तो अठारह दो बीस, बीस दो बाईस, बाईस दो चौबीस, यानी एक्स आना चाहिए, तो ये भी नहीं, ये भी नहीं, ऑप्शन नंबर सी है करेक्ट। अब बताइए अगली लुप्त संख्या इसमें क्या आने वाली है, आपको बताना है। देखिए बत्तीस से पैंतीस कितना इंक्रीज करा, तीन बढ़ा, यहाँ से चार, यहाँ से पाँच, नहीं यहाँ से कितना बढ़ा तो तीन बढ़ा है ना, यहाँ से कितना बढ़ा तो यहाँ से चार बढ़ा, फिर यहाँ से तीन, फिर यहाँ से चार बढ़ा दो तो कितना हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा, चार बढ़ेगा तो तिरपन। बताइए इसमें कूट भाषा में दिया गया है, इसका ये लिखा जाता है तो इसको क्या लिखेंगे। अब देखो एम को क्यू प्लस चार करो, एम से चार बढ़ाओगे तो सत्रह, ए से चार बढ़ा कितना तीन बढ़ा दोगे तो डी, फिर चार, फिर तीन, चार तीन ऐसे बढ़ाना है, तो पंद्रह से चार बढ़ा दोगे तो उन्नीस यानी एस, इसे तीन बढ़ा दोगे तो सत्रह यानी क्यू, तो एस और क्यू से स्टार्ट होने वाला देखिए कौन है, तो एस और पहले तो हम लोग तीन बढ़ाते हैं ना, तो पहले तीन बढ़ाना है, तो ओ से तीन बढ़ाओगे तो अट्ठारह, तो एस वाला नहीं आर से स्टार्ट होगा, हमने एस से बोल दिया था, वो चार बढ़ाने पर तीन पहले बढ़ाना है उसके बाद फिर चार है ना। तो अब देखिए आर, आर यदि हमारा जो है एन, एन से चार बढ़ा दोगे तो कितना बन जाएगा, तो आठ, चौदह चार अठारह आर, ठीक है, तो कितना आ जाएगा, ये डबल आर से स्टार्ट हो रहा है, double R X R, double R X R, तो एक्स इसमें भी नहीं है, यानी ऑप्शन नंबर आपका करेक्ट डी बन रहा है। अगला बताइएगा, कह रहा है निम्नलिखित अक्षर में हमें बताना है अलग कौन है सबसे, तो अलग सबसे आप देखोगे तो ऑप्शन बी आएगा, क्यों, क्योंकि सभी विकल्प में प्रथम दो अक्षरों के बीच का अंतर समान है, है ना, तो आंसर हमारा बी करेक्ट। अब बताइए पाँच दिसंबर, पाँच सितंबर 2008 को सोमवार था, तो 9 अक्टूबर 2008 को कौन सा दिन होगा, कौन सा दिन होगा, तो 25 आप प्लस नौ कर दो बट्टा सात, छः से फल बच रहा है, यानी सोमवार प्लस छः रविवार बन जाएगा, ऑप्शन नंबर सी बन जाएगा। ये हम लोग डिक्शनरी के अकॉर्डिंग डेकोरेट करना है, सजा देना है बस अकॉर्डिंग टू डिक्शनरी आप बता दोगे, ऑप्शन नंबर आपका बी बन जाएगा।
अगला बताइए, यदि आपको नहीं समझ में आ रहा तो उसे बताइएगा, मैं शॉर्ट्स वीडियो के तहत जो है एक एक वीडियो को क्लियरिफाई कर दूंगा। नहीं यदि समझ में आ रहा है तो पूरे एक रीजनिंग का ही प्रॉपर वीडियो बना के आप लोग को समझा दूंगा। ओके, देखिए यहाँ पे विशिष्ट कोड भाषा में इसको ये लिखा गया है और इसको किस प्रकार लिखा जाएगा ये आपको बताना है। तो किस प्रकार लिखा जाए, देखो आर जो है आप रीजनिंग प्रॉपर वे में बनाते होंगे तो आपको पता होगा। देखो आर जो है यहाँ पे आर आ रहा है, यानी कि तीन ये हो रहा है, फिर एम और यू ऐसे बना रहा है, फिर यहाँ पे भी वही कंडीशन हो रहा है, तो आप भी यही कंडीशन कर दो। पहले सी ए आर, तो सी से कौन स्टार्ट है, ये भी नहीं, ये भी नहीं, यानी सी से सी ए आर, ये भी सी ए आर आ रहा है। उसके बाद के, उसके बाद टी आना चाहिए, तो टी ये है, ऑप्शन नंबर क्या बन जाएगा सी। अब इसमें विलुप्त संख्या हमें बताना है कौन सा होगा, तो विलुप्त संख्या कैसे निकालेंगे इसमें आप देखो दो प्लस पाँच का होल क्यूब कर दो तो कितना हो जाएगा पाँच दो सात, सात का होल क्यूब तीन सौ तिरालीस। वैसे ही पाँच तीन आठ, आठ का पाँच सौ बारह, सात छः तेरह, तेरह का कितना हो जाए इक्कीस सौ संतानवे होता है। तो ऑप्शन नंबर ए बन जाएगा, क्योंकि ये होगा नहीं, ये होगा नहीं, ये होगा नहीं, तो ऑप्शन वही बच गया। अब बताइए यहाँ पे बहन भाई भतीजा, भतीजी है तो भतीजा होगा ना, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा ऑप्शन ए। इसमें बताना है हमें सार्थक बताना है क्या हो जाएगा, कौन सा सही क्रम होगा। तो सही क्रम आप देखोगे तो सबसे पहले जांघे, उसके बाद पेट, उसके जस्ट बाद आएगा होठ, तब आएगा आपका नाक, तब आएगा खोपड़ी, है ना। तो ऑप्शन नंबर कौन सा मिल रहा है, ऑप्शन ए मिल रहा है आपका। नेक्स्ट बताइएगा, एक व्यक्ति पश्चिम की ओर जो मुंह करके मुंह किए हुए है, है ना, और दक्षिणावर्त 45 डिग्री घूमता है, किधर मुंह किए है पश्चिम, और दक्षिणावर्त कितना घूमता है 45 डिग्री, मतलब कि ये इधर घूमता है। ओके, दक्षिणावर्त, दक्षिणावर्त घूमता है ना, पहले 45, यानी इसके राइट साइड ये हुआ तो ये इधर घुमा, ओके इधर, और फिर दोबारा जो है बामावर्त 180, यानी कि इधर आ गया ये बामावर्त, ऐसे घूम गया, ओके ऐसे घुमा तो 180 आ गया, घूमता है। अंत में वह दाहिने, अंत में वह जो है दाहिने 90 डिग्री, 90 डिग्री घूमता है, यानी यहाँ पे। अब वह मुंह किस दिशा में है, तो आप बोलोगे दक्षिण पश्चिम है। आंसर क्या बनेगा, राइट आंसर डी। अगला बताइएगा, कह रहा है एक ही पासे में तीन, हमें तीन का अपोजिट बताना है। देखिए इसमें भी दो है, इसमें भी दो है, ठीक है। चलिए हम लोग दो से ही स्टार्ट कर देते हैं। तीन का हमें पूछा गया है तो यहाँ से भी बना सकते हैं आप एक और। देखिए एक से स्टार्ट करते हैं, एक के बाद दो है, के बाद पाँच है, यहाँ से भी उठाइए, एक के बाद तीन है, उसके बाद छः है, यानी दो का अपोजिट कितना, मतलब तीन का अपोजिट दो आ रहा है, ऑप्शन ए बन जाएगा। अगला प्रश्न बताइएगा, कह रहा है कि शुभम की माँ शशि की ननद है और शशि जो है परमेश्वर की इकलौती बेटी है, तो रवि शुभम का भाई है, शशि जो है रवि से कैसे संबंधित है, कैसे संबंधित है दोस्तों, बहुत ही सिंपल है ये, उसकी मामी होंगी। देखिए यहाँ पे दर्पण दे रखा है, उसका इमेज बताना है कैसे फॉर्मेट होगा।
बताइए कौन सा इमेज फॉर्मेट होगा। इतना बता दिए दोस्तों कि ए और नहीं तो बी ही होगा, बस अब बता दीजिए, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा आपका। चलिए अगला बताना है आपको, आरेख है इसमें चुनना है महिला प्रशिक्षक और पायलट। महिला प्रशिक्षक पायलट, तो आप पता है, पता है कि महिला प्रशिक्षक भी हो सकती है और कुछ पायलट और महिला क्या हो सकती है, पायलट भी हो सकती है। तो आंसर कौन सा बन गया, ऑप्शन ए बन जाएगा। अगला बताइएगा, क्या है गया कि नीचे यहाँ पे पेपर फोल्डिंग है, यहाँ पे फोल्ड करा गया तो कौन सा इमेज का फॉर्मेट होगा, फॉर्मेशन बनेगा, तो आप देख लो यहाँ पे, है ना, और देख के बताइए ये इमेज कौन सी फॉर्मेशन होगी। अब ये जो दे रखा है इसका बता रहे हैं ए या नहीं तो बी ही करेक्ट होने वाला, बताइए ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा आपका। आगे बताइएगा नेक्स्ट, इसमें कूट भाषा में है कि ये इसका ये लिखा गया है, इसको ये लिखा गया है, तो आपको बताना है इसका क्या होगा। एस का पता है उन्नीस होता है, फिर उन्नीस कैसे लिख दिया ये आप जानना चाहते हो ना, तो एच का अपोजिट उन्नीस होता है, फिर एच का फाइव होता है, फिर एल का अपोजिट लिखना है, मतलब एक अपना प्रॉपर एक उसका जस्ट अपोजिट लिखना है। ऐसे एस का उन्नीस, फिर इसका अपोजिट ई का अपोजिट कितना हो जाएगा बाईस, ठीक है, तो उन्नीस के बाद बाईस कौन है, तो ये कैंसिल, ये भी कैंसिल, यानी उन्नीस के बाद बाईस है। फिर इसका ओरिजिनल वैल्यू नौ होता है, नौ इसमें भी नौ इसमें भी। फिर जेड, जेड का ओरिजिनल वैल्यू क्या, ओरिजिनल नहीं, इसका डुप्लीकेट वैल्यू क्या हो जाएगा, तो जेड का एक हो जाएगा, तो नौ के बाद एक इसमें नहीं, यानी ऑप्शन नंबर बी करेक्ट बच गया। आगे नेक्स्ट बताइएगा, कह रहा है दो कथन दे रखे हैं ना कि सभी मशीनें जो है टूल है, ठीक, सभी मशीनें क्या है, टूल है, आ, कोई भी टूल कंप्यूटर नहीं है, ठीक है। यहाँ पे मशीनें बना लेते हैं हम लोग, सभी मशीनें टूल है, सभी मशीनें टूल बना लिए, ठीक है, कोई भी टूल कंप्यूटर नहीं, कोई भी टूल जो है कंप्यूटर यहाँ पे नहीं है, ओके। तो आंसर देखते हैं हम लोग क्या बन रहा है, कोई भी मशीन जो है कंप्यूटर नहीं, कोई भी मशीन कंप्यूटर नहीं है, कोई भी मशीन, कोई भी मशीन जो है यहाँ पे कंप्यूटर नहीं है, ये तो बात सत्य बोला है। दूसरा देखते हैं, कुछ कंप्यूटर टूल है, कुछ कंप्यूटर जो है टूल बिल्कुल अलग है, ये होगा ही नहीं, यानी कथन हमारा एक फॉलो कर रहा है। तो ऑप्शन में कौन सा है, देखिए कथन एक, कथन एक जो है ऑप्शन नंबर डी में है, राइट आंसर डी बन जाएगा। अगला प्रश्न देखिएगा, कह रहा है क्या डब्लू का बदले लिखा छियालीस, कैट का लिखा है अड़तालीस, तो आप जो है सेल को किस प्रकार कोडबद्धित करेंगे, तो बताइए कैसे करेंगे। देखिए डब्लू को दो से, डब्लू का वैल्यू तेईस होता है, तेईस दूना छियालीस कर रखा है, तो ऐसे ही कैट, कैट का वैल्यू निकालोगे जितना भी होगा उसमें दो से मल्टीपल करने पे अड़तालीस आ रहा है, तो यहाँ पे भी सेल का ओरिजिनल वैल्यू निकाल दो, उसमें दो से मल्टीपल कर दो तो सेवेंटी फोर आएगा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट आगे प्रश्न देखेंगे हम लोग कथन और निष्कर्ष है। देखिए कथन क्या दे रखा है कि सभी पार्क जो है स्कूल है, ठीक है, सभी पार्क स्कूल बना देते हैं हम लोग, सभी पार्क जो है स्कूल, कोई भी स्कूल कॉलेज नहीं है, कोई भी स्कूल जो है कॉलेज नहीं है, ठीक है। देखते हैं कथन कि कोई भी कॉलेज जो है स्कूल नहीं है, बात तो सत्य है। सभी स्कूल पार्क है, सभी स्कूल जो है क्या पार्क है, सभी स्कूल पार्क है, ये तो बिल्कुल ही सत्य बोल रहा है। कोई भी पार्क जो है कॉलेज नहीं, कोई भी पार्क कॉलेज नहीं, ये भी बात सत्य है। यानी हमारा कथन क्या आ गया, सभी कथन जो है सत्य हो रहे हैं, यानी ऑप्शन नंबर ऑप्शन डी बनेगा। नेक्स्ट बताइएगा, दिए गए विकल्प में हमें विषम शब्द को चुनना है। विषम कौन है, मेघालय, शिलोंग, दिसपुर और गंगटोक। तो कौन है सबसे विषम, आपको पता है मेघालय एक राज्य है, नहीं तो सभी राजधानी दे रखा है। अब बताना है इसमें आगे आने वाली कौन सी फिगर बनेगी, बताइए इसमें से कौन फिगर बनेगा। देखिए बताइए कौन सा होगा, तो आप आंसर बोलोगे करेक्ट आंसर ऑप्शन डी होगा यहाँ पे। नेक्स्ट बताइएगा, कह रहा है कि कोड भाषा में लिखा गया है, इसको ये लिखा जाता है, तो इसको क्या लिखेंगे, तो क्या लिखेंगे। देखिए यहाँ से तीन बढ़ा है, तीन और तीन छः होता है, पंद्रह में तीन घटाना है तो बारह होता है, मतलब तीन जोड़ना है तीन घटाना है, तीन जोड़ना है तीन घटाना है। यहाँ पे भी सेम वही करना है, तीन जोड़ना है तीन घटाना है, तो ये सोलह तीन उन्नीस, यानी ये कट गया, एस से स्टार्ट होने वाला है, तो S B U, S B U कौन है, तो ये भी कट गया, एस बी यू इसमें भी, एस बी यू इसमें भी, उसके बाद भी इसमें भी है, भी इसमें भी, यहाँ तक चलते, एल इसमें भी, एल यहाँ तक चलते हैं, क्यू क्यू यहाँ पे, क्यू यहाँ पे भी। अब जो है लास्ट दो अंक वाली, लास्ट दो अंक वाली देखो पहले क्या है, बढ़ेगा घटेगा बढ़ेगा घटेगा बढ़ेगा घटेगा बढ़ेगा, है ना, तो हमें बढ़ाना है, तो इसमें से तीन बढ़ा दो, कितना हो जाएगा, बढ़ाने में हमें कितना तीन बढ़ाना है, तो एक में तीन बढ़ा दोगे तो डी आना चाहिए, तो डी किसमें है, जो हमारे पास इसमें क्या है, घटाना है ना, भले ये जो है हमारे ए के पास क्या आ रहा है, घटाना है, पहले हम लोग बढ़ाएंगे फिर घटाएंगे फिर बढ़ाएंगे फिर बढ़ाएंगे, है ना। देखिए यहाँ पे सीरीज पे चल रहा है, क्योंकि पहले पहले हमें जोड़ना है, ठीक है, पहला जोड़ना, दूसरा में घटाना, तीसरा में जोड़ना, फिर जोड़ना है दोस्तों, इस कारण यहाँ पे गलत हो गया है ना, बीच में है दो जोड़ना, उसके बाद फिर घटाना, फिर जोड़ना, फिर जोड़ना, फिर घटाना, ऐसे है, ठीक है। तो ये बात समझ गए, आ, मतलब कि दो के बाद जो है आपको बस स्टार्टिंग में दो के बाद यहाँ पे दो बार जोड़ना है, नहीं तो सभी जोड़ घटाव का पूरा सिलसिला है, ठीक है ना। तो यानी ऑप्शन नंबर हमारा ये आ जाएगा, क्योंकि घट जाएगा, नहीं तो ये होता है ये नंबर। ऑप्शन यहाँ पे क्या बन जाएगा, डी हमारा। यहाँ पे बताइएगा, बोला क्या गया है कि एक अंतर्राष्ट्रीय आभासी सम्मेलन का समन्वय जो है क्रिप्टोग्राफी है ना, फ्लूइड डायनामिक्स और बिग डेटा एनालिसिस जो है, वेवलेट, वेवलेट थ्योरी है ना, और डिफरेंशियल इन्वेंशन, इक्वेशन और जो है लीनियर अलजेब्रा जैसे विभिन्न क्षेत्रों पर जो छह अतिथि के व्याख्यान योजना बताना है सोमवार से रविवार तक का। और यहाँ पे थ्योरी दे रखा है कि इनका क्या है, ठीक है ना।
तो ये रीजनिंग एक पजल की टाइप में दे रखा है दोस्तों, तो इसे आपको पहले दिन बनाना है, ठीक है। यहाँ पे एक दिन होना चाहिए, यहाँ पे डे लिखना और यहाँ पे जो व्याख्या किए गए हैं उनका नाम लिखना, उसके अकॉर्डिंग आप बता पाओगे कि कौन नहीं किए है ना। तो आंसर हम बता देते हैं यहाँ पे तीन होगा, बनाने में बस यही रूल है यहाँ पे। अगला देखिए, एक निश्चित कूट भाषा में लिखा गया है, इसको ये लिखा गया है तो इसको ये, तो इसको फिजिक्स को बताना है क्या लिखा जाएगा। तो क्या लिखा जाएगा दोस्तों, आप सभी को ऐड करोगे तो चौरासी आ रहा है, ठीक है। इसमें सभी को ऐड करोगे छियासी, छियासी में से बस दो घटा देना है तो चौरासी, इसमें भी सबको ऐड करके दो घटाना है, इसमें भी सभी को ऐड करके दो घटा दो तो फिजिक्स का टोटल ऐड करोगे तो नब्बे, नब्बे में से दो घटा दो eighty eight, correct answer D बन जाएगा। अगला बताइए, पांच विद्यार्थियों के पहले सेमेस्टर के स्कोर जो है दर्शाते हुए रमन ने सतीश से अधिक अंक प्राप्त किए, लेकिन वह हर्षिता के बाद जो है दूसरे नंबर पे है। अंक यदि अंकुर के अंक सबसे कम है तो राघव की स्थिति क्या है हमें बतानी है। तो राघव की स्थिति क्या हो जाएगी, पहले सबसे ऊपर हर्ष, उसके बाद राघव, उसके बाद रमन, रमन, उसके बाद रितेश, है ना, रितेश, तब है अंकुर, है ना, और यहाँ पे जो है राघव है, राघव है। तो ये है आपका अकॉर्ड, मतलब कि सीरीज बाई एस ऐसे होगा, ठीक है। तो इसमें हमें आंसर क्या बताना है, ऑप्शन हो जाएगा आपका रमन से ठीक ऊपर है, रमन से जो है ठीक ऊपर है राघव, आंसर बी बन जाएगा। अगला बताइएगा, कह रहा है यहाँ पे दे रखा है अलग बताना है, सबसे अलग कौन है इसमें, तो आप देख रहे हो मूर्तिकार जो है छेनी क्यों लेगा, आंसर ए बन जाएगा। सभी विकल्प जो है प्रथम उपकरण दूसरे के उपकरण में व्यक्तिगत है, कुल्हाड़ी लकहरारा है, मतलब उससे रिलेटेड है। मूर्तिकार को क्या चाहिए था, छेनी थोड़ी ना। अब बताइएगा यहाँ यदि दिया गया संयोजन के द्वारा दिखाई गई है, है ना, दर्पण में, तो बताइए कौन सा इमेज फॉर्मेशन होगा, तो आप देख के बता दोगे ऑप्शन नंबर बी होगा। नेक्स्ट बताइएगा कि यहाँ पे नीचे फलक के है ना दिया गया है, हमें के का अपोजिट बताना है, के का अपोजिट बताना है, तो चलो कोई भी उठा लो, ए इसमें भी, ए इसमें भी, ए से चलते हैं इधर क्लॉकवाइज, ए के बाद है एच, उसके बाद है बी, ए उठा लो, ए के बाद है के, उसके बाद है टी, यानी एच का वैल्यू के, आंसर क्या बन जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट बता दीजिएगा, यहाँ पे बोला क्या गया है, ए के पास ई से ज़्यादा लेकिन बी से कम पैसे हैं, सी के पास डी से ज़्यादा लेकिन ई से कम पैसे हैं, सबसे ज़्यादा धनी कौन है, तो सबसे ज़्यादा धनी कौन होगा, बी, उसके बाद है ए, उसके बाद है ई, उसके बाद है सी, उसके बाद है डी, यानी सबसे ज़्यादा धनी बी है, ऑप्शन नंबर ए बन गया। अगला बता दीजिएगा, ये आकृति जो है प्रश्न है, है ना, हम आपको घुमाने की अनुमति नहीं है। बताइए कौन सा इमेज जो है इसमें फॉर्मेट कर रहा है, तो आप बोलोगे ऑप्शन नंबर ए में करेक्ट आंसर ए बन जाएगा।
अगला बताइएगा, यहाँ पे कूट भाषा दे रखा है, ठीक है, ओशन को ऐसे लिखता है, ठीक है, तो इसी भाषा में रिवर को क्या लिखेंगे हम लोग, रिवर को क्या लिखेंगे, आप देख रहे हैं ओ से पी गया, यानी कितना, एक बढ़ा है, दो बढ़ा है, तीन बढ़ा, चार बढ़ा, पाँच बढ़ा, वैसे ही आप भी बढ़ा दो, अठारह से एक बढ़ा दो उन्नीस, फिर आई से एक बढ़ा दो दस, तो दस पे क्या होता है, नौ से जो है दो बढ़ाना है तो ग्यारह होता है, फिर बाईस से तीन बढ़ाना है तो कितना हो जाएगा, बाईस तीन पच्चीस हो जाएगा, तो ये तो कैंसिल ही हो जाएगा आपका। तो वैसे कौन सा आ जाएगा, option number B correct answer हो जाएगा आपका। आगे बताइएगा, प्लस का जो अर्थ है घटाना है, गुना का अर्थ क्या है, भाग करना, भाग का अर्थ है जोड़ना और माइनस का अर्थ है गुना करना। तो इसे सॉल्व करो, अब बताइए कि आंसर क्या बनेगा आपका। आंसर वैसे बता देते हैं, आंसर इसका क्या आ जाएगा आपका, करेक्ट आंसर यदि ए आया तो करेक्ट आंसर हो जाएगा, है ना, एक सौ तैंतीस आना चाहिए। अब बताइए यहाँ पे, यहाँ पे जो है आपको किन्हीं को दो चिन्हों को आपस में बदलना होगा, इसे ऑप्शन बेसिस पे आपको बदलना ही पड़ेगा प्रॉपर वे में। तो आप बदलोगे तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है, ऑप्शन डी। देखिए यहाँ पे फुलफिल करना है तो इसे पूरे काउंट करना होगा, पहले काउंट करके तब डिवाइड करके इसे सॉल्व करना होता है। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए वेदिता जो है पूरब की तरफ मुंह करे हुए है, ठीक है, पूरब की तरफ मुंह किए हुए, उसके बाद जो है दाएं मुड़कर, दाएं मुड़कर पचास मीटर, ठीक है, दाएं मुड़कर पचास, वहां से फिर जो है दाएं मुड़कर पच्चीस मीटर, ओके, पच्चीस मीटर यहाँ से, फिर वह दस मीटर उत्तर की ओर चलती है, दस मीटर उत्तर की ओर चलती है, ठीक है, यहाँ ऊपर में मतलब, फिर वह बीस मीटर पूरब की ओर, बीस मीटर इधर पूरब की ओर, ओके, पूरब की ओर चलती है। अब वह अपने मूल स्थान से किस दिशा में है, मूल स्थान यहाँ पे था, यहाँ से ये किस दिशा में है बता दीजिए, तो पूरब और नीचे दक्षिण, यानी दक्षिण पूरब में है। तो आंसर क्या बन जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर बोलोगे ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, दक्षिण पूरब। नीचे दिए गए कितने त्रिभुज है काउंट करके बताना है, यहाँ पे पॉज करिए क्वेश्चन को और पॉज करके आप अपने कॉपी पे इसे नोट करिए और नोट करके तब इसे काउंट करिए, बताइए कितने त्रिभुज है, है ना। तो कितने टोटल त्रिभुज आ जाएंगे आपके, टोटल इसमें आ जाएंगे ट्वेंटी सिक्स, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला बता दीजिए, एक फोटोग्राफर में एक लड़की की ओर इशारा करते हुए राजेश कहता है वह मेरे पिता की इकलौती बेटी है, राजेश उस लड़की से कैसे संबंधित है, कैसे संबंधित है बता दीजिए। तो राजेश जो है उस लड़की से कैसे संबंधित है, उसकी भाई हो जाएगी, आंसर बी बन जाएगा। अगला बताइएगा, अगले स्थान पे आने वाला क्या हो जाएगा, छः से चौबीस से साठ एक सौ बीस, तो अगली संख्या क्या आएगी, क्या आ जाएगी, देखिए छः जो है ये दो का क्यूब करो तो कितना हो जाएगा आठ, आठ में से दो घटा दो, तीन का क्यूब करो इसमें से कितना घटा देते तीन, ठीक है, चार का क्यूब करो इसमें चार घटा दो, पाँच का क्यूब करो इसमें पाँच घटा दो, छः का क्यूब करो तो उसमें से छः घटा दो, यानी दो सौ दस आ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, कह रहा है यहाँ पे समुच्चय दे रखा है, जैसे छः चार छः और बावन दे रखा है ना, चार और छः बावन, तो चार का हम लोग क्या करते हैं स्क्वायर प्लस छः का स्क्वायर कितना हो जाएगा छत्तीस और प्लस सोलह, टोटल हो जाएगा जोड़ोगे तो फिफ्टी टू।
वैसा ही यहाँ पे हमको फॉलो करेगा तीन और पाँच वाला, तीन का नौ और पच्चीस जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा चौंतीस, करेक्ट आंसर ऑप्शन डी बन जाएगा। अगला और लास्ट क्वेश्चन है हम लोग का क्या कि ए प्लस बी का मतलब है ए बी की माता है, ए माइनस बी का मतलब है ए पत्नी है बी की, ए गुने बी का मतलब है ए भाई है बी का, ए भागा बी का मतलब है ए पति है बी का। तो यहाँ पे इक्वेशन दे रखा है, यहाँ पे आपको बताना है यहाँ पे रख करके, है ना, कि ये किससे संबंधित है। तो देखिए यहाँ पे कैसे बनेगा, आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पे जैसे दे रखा है टी जो है, टी भाग का मतलब क्या है, भाग का मतलब है कि पति, तो ये इसका पति होगा, ठीक, ये इसका पति। अब देखिए क्या बोला है, क्यू और टी, ये क्या होंगे, इसके पति होंगे, ये इसके पति होंगे, ओके। अब जो है कि जे, जे जो होगा वो क्या होगा, जे इसका पति होगा, ठीक है, जे इसका हस्बैंड होगा, ठीक है। अब देखिएगा तो जे जो होगा, जे टी से क्या रिलेशन होगा, इसका ससुर होगा, और जे जो है आपका, जे और एम में ये दोनों भाई है, ठीक है, और इसमें, इसमें क्या रिलेशन है, तो ये पति है। तो आंसर क्या बन जाएगा हमारा, जे जो है ये टी से, यही तो पूछा गया है कि जे का, टी का जे से क्या संबंध है, टी का जे से संबंध क्या है, तो उसका ससुर होगा, टी जो है जे का ससुर होगा, आंसर ए बन जाएगा ऑप्शन नंबर। इसे आप सॉल्व करना बहुत ही आसानी से ये सॉल्व होगा थोड़ी, ठीक है। तो आशा है दोस्तों वीडियो पसंद आएगा, फिर मिलते हैं अगले सेट में, जब तक के लिए धन्यवाद। जो भी नहीं समझ में आएगा उसे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि हाँ क्या नहीं समझ में आया, उसके अकॉर्डिंग मैं फिर से उसका वीडियो प्रोवाइड करा दूंगा आपके लिए। धन्यवाद।